ओके, गुड इवनिंग गाइस, आवाज़ जा रही है सब लोगों को मेरी?
यस सर, आ रही है वही।
Yes sir, good evening. Yes sir, yes sir.
Okay, just a second. और मैं अपना स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, आप लोग बताओ स्क्रीन शेयर हो रहा है या नहीं हो रहा?
Yes sir, हो रही है।
यस हो रहा है सर।
ठीक है, ओके गाइस, ठीक है। ओके, तो जैसा कि आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि अभी हम लोगों का stock market का क्रैश कोर्स चल रहा है, जिसमें हम लोगों को क्या करना है, पूरे बेसिक से लेकर एडवांस तक सारे टॉपिक को क्लियर करना है। और हम लोगों ने इसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक सीखा था। सबसे पहले हम लोगों ने सीखा था past price versus future price, कि पास्ट प्राइस को देखकर कैसे हम लोग प्रेजेंट का या फिर फ्यूचर का प्रेडिक्ट करते हैं। ठीक है, सेकेंड डे हम लोगों ने सीखा क्या ट्रेंड और उसके कितने टाइप्स होते हैं। फिर आज के दिन जो आज का हम लोगों का लेक्चर होने वाला वो होने वाला support and resistance पे। देखेंगे कि support and resistance क्या होता है, चार्ट पे कैसे हम लोगों को support and resistance को मार्क करना होता है और कैसे उस पर हम लोगों को ट्रेड में एंट्री एंड एग्जिट करना है, उसके बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सप्लाई एंड डिमांड क्या होता है उसके बारे में भी समझेंगे। ठीक है, जब हम लोग ये सारे टॉपिक को क्लियर कर लेंगे फिर हम लोगों का अगला टॉपिक का स्टार्ट होगा बेसिक्स ऑफ कैंडलस्टिक्स, कि कैंडलस्टिक्स के बेसिक्स कॉन्सेप्ट क्या होते हैं, फॉल्स ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन क्या होता है, कोई ब्रेकआउट होगा अगर किसी भी रेजिस्टेंस का सपोर्ट का ब्रेकडाउन होगा तो उस पर हम लोग कैसे ट्रेड में एंट्री करेंगे। फिर हम लोगों का होगा एडवांस कैंडलस्टिक्स, उसके कितने टाइप्स होते हैं, चार्ट पैटर्न, उसके types, swing trading, intraday trading, option trading, trading psychology, Fibonacci trading और हार्मोनिक ट्रेडिंग। जो हम लोगों के थोड़े एडवांस लेवल का प्राइस एक्शन है, ये सारे टॉपिक को हम लोग क्लियर करेंगे। बट ये सब चीज़ें तभी पॉसिबल है जब आप लोग पहले बेसिक चीज़ें सीख जाओगे। अगर आपको support and resistance के बारे में नहीं पता है और अगर आप फिबोनाची और हार्मोनिक पैटर्न सीखोगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो सबसे पहले हम लोगों को सारे बेसिक्स कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग सीखने वाले हैं support and resistance के बारे में। तो देखेंगे कि कैसे हम लोग support and resistance को चार्ट पे मार्क करते हैं। ठीक है, तो अभी तक मैंने आप लोगों को जो भी चीज़ें बताया, past price versus future price और ट्रेंड और उसके कितने टाइप्स होते हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर है? यस और नो?
यस सर, ये सारा क्लियर है।
Yes sir.
फ्यूचर प्राइस
सब लोगों को क्लियर है?
और trend, trend, trend and types, its types, ये भी क्लियर है सर। दोनों अ, जो टॉपिक थे क्लियर है सर।
ओके, तो अभी हम लोग सीखने वाले हैं support and resistance को। तो हम लोग डायरेक्ट support and resistance को स्टार्ट करते हैं। ओके, ठीक है, <coughs>
Yes sir.
ओके, जो भी आप लोगों के डाउट होंगे support and resistance से रिलेटेड वो हम लोग लास्ट में डिस्कस कर लेंगे। पहले मैं क्या करता हूँ, support and resistance आपको समझा देता हूँ कि कैसे हम लोग support and resistance को मार्क करेंगे। तो ध्यान से देखना है क्योंकि हम लोग maximum trade support and resistance पे ही करते हैं। और support and resistance समझाने से पहले मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा, क्योंकि मार्केट में क्या होता है ना, जो सबसे परफेक्ट चीज़ वर्क करती है ना वो support and resistance वर्क करती है। ऐसा कोई भी इंडिकेटर नहीं होगा जो support and resistance से अच्छा वर्क करेगा। ऐसा कोई भी दुनिया में स्ट्रेटेजी नहीं है जो support and resistance से अच्छा वर्क करेगी। और ये support and resistance pure chart को फॉलो करके जो मार्क होगा वही support and resistance की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं कि कोई इंडिकेटर को लगाकर support and resistance आपने मार्क कर लिया, वैसे सपोर्ट की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। प्योर जो चार्ट को देखकर आप मार्क करोगे वो कैसे support and resistance काम करता है उसके बारे में मैं अभी आप लोगों को समझाता हूँ। बट बहुत सारे लोग यहाँ पे बहुत बिगनर्स हैं जिनको support and resistance का एग्जैक्टली मीनिंग नहीं पता है कि वो होता है क्या है, ठीक है। फिर भी मैं आप लोगों को यहाँ पे सबसे पहले समझाता हूँ कि support and resistance का एग्जैक्ट मतलब क्या होता है। देखो, मैं आपको पहले स्टार्टिंग में समझाया था एक चीज़ कि कभी भी प्राइस ऊपर ऐसे नहीं जाता है, कभी भी प्राइस ऐसे नीचे की तरफ नहीं आता, मार्केट हमेशा एक स्ट्रक्चर बनाकर जाता है। तो मान लेते हैं कि यहाँ से प्राइस ऊपर की तरफ गया और यहाँ से मार्केट क्या हो गया, फॉल हो गया। तो जहाँ से भी मार्केट ने फॉल किया वहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपल सा एक हॉरिजॉन्टल लाइन को मार्क कर देना है। यहाँ तक आप लोगों को क्लियर होगा। जैसे आपने हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे मार्क किया, फिर जैसे यहाँ से मान लेते हैं प्राइस ऊपर की तरफ वापस से जाता है, तो अगेन यहाँ से क्या करेगा, मार्केट नीचे की तरफ फॉल करेगा। और यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ फॉल करेगा, इसके पीछे हमारा लॉजिक क्या है, इसके पीछे हमारा लॉजिक है पास्ट प्राइस का स्ट्रक्चर, कि हम लोग पास्ट के प्राइस के स्ट्रक्चर को देखकर प्रेजेंट का या फ्यूचर में कभी भी प्राइस अगर इस लेवल के पास जाएगा तो अगेन फॉल करेगा, इसका हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रिडिक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो जहाँ से भी प्राइस फॉल करता है, यहाँ से प्राइस फॉल कर रहा है, यहाँ से प्राइस फॉल कर रहा है, यहाँ से प्राइस फॉल कर रहा है, तो इसको हम लोग बोलेंगे कि ये हमारा क्या है, ये हमारा है रेजिस्टेंस का लेवल। रेजिस्टेंस का मतलब होता है रुकावट, जहाँ से प्राइस रुकेगा और क्या होगा, रिवर्स होगा। तो अगर मान लेते हैं कि यहाँ से प्राइस ऊपर की तरफ गया, यहाँ से मार्केट फॉल कर गया, तो अगर यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आया, इट मीन्स कि यहाँ कहीं ना कहीं क्या है, रेजिस्टेंस है। और रेजिस्टेंस का सिंपल सा मतलब होता है कि वहाँ से प्राइस नीचे की तरफ जाएगा। सिंपल लॉजिक है कि जहाँ पे भी रेजिस्टेंस होगा वहाँ से प्राइस क्या होगा, नीचे की तरफ जाएगा। और उसी का दूसरा भाई होता है सपोर्ट, ठीक है। तो सपोर्ट क्या होता है, उसके अपोजिट होता है। मान लेते हैं ऊपर से प्राइस नीचे की तरफ आया और यहाँ से प्राइस ऊपर की तरफ चला गया, तो हमें क्या करना है, एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर देना है। अब हम लोग यहाँ पे प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि जब कभी भी प्राइस इस लेवल के पास आएगा तो यहाँ से क्या होगा, हायर चांसेस है ऊपर जाएगा। और ये चीज़ हम लोग यहाँ पे क्यों प्रेडिक्ट करते हैं, पास्ट के प्राइस के स्ट्रक्चर को देखकर हम लोग प्रेजेंट का या फिर आने वाले फ्यूचर में कभी भी प्राइस इस लेवल के पास आएगा तो अगेन ऊपर जाएगा, ये प्रेडिक्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से प्राइस ऊपर की तरफ जा रहे थे, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे कि ये हमारा क्या है, सपोर्ट का लेवल है।
ठीक है, support पे हमेशा क्या होते हैं, बायर होते हैं। हमेशा याद रखना, जो पॉइंट बोल रहा हूँ उसको नोट डाउन करना। support पे हमेशा बायर होते हैं, यहाँ पे आपको कभी भी सेलर नहीं मिलेंगे। और Resistance पे हमेशा क्या होते हैं, सेलर होते हैं। Resistance के पास हमेशा सेलर होते हैं और वो सेल करते हैं, वहाँ से प्राइस क्या होता है, नीचे की तरफ जाता है। और support पे हमेशा क्या होते हैं, support पे हमेशा बायर होते हैं, ये बाइंग करेंगे और प्राइस को ऊपर लेकर जाएंगे। ठीक है, तो ये हमारा बेसिक्स कॉन्सेप्ट है support and resistance का। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या होता है कि जो भी हमारा Resistance है वो कभी ना कभी तो ब्रेकआउट होगा, कोई भी हमारा support है तो वो कभी ना कभी ब्रेकडाउन होगा। तो उसके बाद हम लोग कैसे डिसीजन लें वो भी ज़्यादा हम लोगों के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो अभी ध्यान से समझना है इस चीज़ को। मान लेते हैं कि यहाँ से प्राइस क्या हुआ, ऊपर की तरफ गया और यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ फॉल कर गया। तो जहाँ से ही मार्केट फॉल किया वहाँ पे आपको पहले क्या करना है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर देना है। ये हम लोगों ने मार्क कर दिया। अभी प्राइस यहाँ से ऊपर की तरफ गया, अब यहाँ से मार्केट नीचे नहीं जाके मार्केट क्या करता है कि मार्केट ने इसका यहाँ पे ब्रेकआउट कर दिया। अब यहाँ से मार्केट ने क्या किया, ब्रेकआउट कर दिया। अब मार्केट ने क्या किया, एक नया हाई बनाया और वहां से मार्केट नीचे की तरफ फॉल कर गया। अब ये जो हमारा इंपॉर्टेंट लेवल है, अब ये हमारा बन जाएगा support. अब यहाँ पे आप सोचेंगे कि ये हमारा support कैसे बन गया, ये तो हमारा पहले Resistance था। देखो ये पहले क्या था, Resistance था, यहाँ से प्राइस नीचे की तरफ आया तो ये हमारा Resistance है, जहाँ से भी प्राइस नीचे आए वो हमारा Resistance होगा। क्लियर है। अब यहाँ पे मार्केट ने इसका ब्रेकआउट कर दिया, अब वापस उसी लेवल के पास आ गया, तो अब ये हमारा Resistance नहीं कहलाएगा, अब ये हमारा कहलाएगा support. और यहाँ से मार्केट अगेन ऊपर की साइड जाएगा, क्योंकि support पे कौन बैठे होते हैं, बायर बैठे होते हैं। इसको एक बेसिक सा एग्जाम्पल से समझो। मान लेते हैं कि मैं अभी रूम में बैठ के आप लोगों का क्लास ले रहा हूँ, मैं ग्राउंड फ्लोर पे हूँ फॉर एन एग्जाम्पल, ठीक है। तो अभी मैं क्या हूँ, ग्राउंड फ्लोर पे बैठा हुआ हूँ और मेरे ऊपर क्या है, ये फर्स्ट फ्लोर का छत है, ओके। मैं यहाँ से अगर कोई भी चीज़ को ऊपर की तरफ फेंकूंगा, अपने बॉल हो या मेरा फ़ोन हो या मेरा माउस हो या कोई भी छोटा सा चीज़ क्या कर रहा हूँ मैं ऊपर की तरफ फेंकूंगा, तो ये क्या होगा, ये फर्स्ट फ्लोर का जो छत है उससे क्या होगा, टकरा कर ये वापस नीचे की तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो मेरे ऊपर जो छत है वहाँ से टकरा कर क्या हो गया, नीचे की तरफ आ गया, तो ये हमारे लिए क्या है, Resistance है। अभी मान लेता हूँ कि मैं इतना प्रेशर लगाकर फेंक रहा हूँ कोई भी चीज़ को कि इसने क्या कहना है, इसको ब्रेक कर दिया, मतलब उसने क्या करा, मेरे छत को ब्रेक करके अब वो ऊपर की तरफ चला गया और थर्ड फ्लोर का या मान लेते हैं सेकंड फ्लोर का जो छत है ना, उससे टकरा कर वापस ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है। तो जब मैं सेकंड फ्लोर के ऊपर चला गया, वापस से ऊपर की तरफ आएगा, तो ये जो सेकंड फ्लोर का ज़मीन होगा वहाँ से क्या होगा, वो एक्चुअल में आप support बन जाएगा और यहाँ से अगेन ये ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। एकदम सिंपल सा लॉजिक है, इसको समझो एग्जाम्पल से ताकि आपको क्लियर हो। मान लेते हैं मैं ग्राउंड फ्लोर पे हूँ और ये हमारा क्या है, फर्स्ट फ्लोर का छत है। कोई भी चीज़ मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ से ऊपर की तरफ फेंका, यहाँ से मार्केट क्या हो गया, नीचे की तरफ आ गया, ठीक है। अभी ये मैं वापस करता हूँ, अब इसका क्या हो गया, इतना प्रेशर मैंने फेंका कि इसको ब्रेक करके ये ऊपर की तरफ चला गया। अब जब मैं ऊपर की तरफ ये फेंक दिया, ऊपर ये चला गया, अब यहाँ से अगर ये ऊपर की तरफ मैं इसको फेंक रहा हूँ, ठीक है, और ये हमारा क्या है, सेकेंड फ्लोर का छत है, वहाँ से ये टकरा कर जब वापस नीचे की तरफ आएगा तो ये क्या होगा, अब ये support का काम करेगा। अब या तो मुझे इतना प्रेशर से ऊपर से फेंकना पड़ेगा कि ये support को तोड़कर ग्राउंड फ्लोर पे आ जाए। अगर उतना सपोर्ट में ताकत नहीं है, मतलब उतने उसमें फोर्स में ताकत नहीं है, तो ये क्या होगा, यहाँ से सपोर्ट लेके वापस ऊपर की तरफ चला जाएगा। क्यों? क्योंकि जो हमारा सेकेंड फ्लोर का ज़मीन है वो हमारा क्या हो जाएगा, सपोर्ट हो जाएगा। अभी मान लो कि अगर मैं ग्राउंड फ्लोर पे हूँ तो ग्राउंड फ्लोर का जो ज़मीन है वो हमारे लिए क्या है, सपोर्ट का काम करेगा। अगर कोई भी चीज़ मैं नीचे की तरफ फेंकूंगा तो वो क्या होगा, ज़मीन से टकराकर ऊपर की तरफ जाएगा। मान लेते हैं ये अगर हमारा ग्राउंड फ्लोर है और ये हमारा ज़मीन है, तो अगर ऊपर से कोई भी चीज़ यहाँ से फेंका जाएगा नीचे की तरफ तो यहाँ से क्या होगा, टकराकर ऊपर की तरफ जाएगा, और जो हमारा छत है वहाँ से टकराकर क्या होगा, नीचे की तरफ आएगा। तो सिंपल सा लॉजिक है, हमेशा याद रखना जो हमारा लेवल होता है रेजिस्टेंस वो हमेशा हमारे सर के ऊपर होगा, और जो हमारा सपोर्ट होता है वो हमेशा क्या होगा, हमारे नीचे होगा। तो support and resistance को मार्क करने के लिए आपको हमेशा मार्केट का करंट प्राइस को फोकस करना है। जो मार्केट का करंट प्राइस होगा उसके ऊपर उसका रेजिस्टेंस होगा, उसके नीचे उसका सपोर्ट होगा। ये हमारा सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है support and resistance का। अभी मान लो कि कोई स्टॉक का प्राइस है, यहाँ पे वो चल रहा है, ठीक है, अब वो यहाँ पे है। अब अगर आपसे कोई पूछेगा कि इसका रेजिस्टेंस क्या होगा, तो इसका रेजिस्टेंस इसके ऊपर होगा, ठीक है। करंट प्राइस, अगर ये इसका करंट प्राइस है, सी बोले तो करंट प्राइस, तो अगर मैं यहाँ से पूछूं इसका रेजिस्टेंस क्या है, तो रेजिस्टेंस इसका ऊपर होगा। जब कभी भी रेजिस्टेंस के पास जाएगा तो मार्केट क्या करेगा, फॉल करेगा। अगर कोई पूछेगा सपोर्ट क्या होगा, तो सपोर्ट बोलूंगा नीचे होता है। अगर ये सपोर्ट है तो जब कभी भी यहाँ से प्राइस नीचे की तरफ आएगा तो यहाँ से अगेन ऊपर की तरफ जाएगा। तो support and resistance का क्या मतलब होता है, सपोर्ट एक ऐसा जगह होता है जहाँ से मार्केट ऊपर जाता है, और रेजिस्टेंस एक ऐसा जगह होता है जहाँ से मार्केट नीचे जाता है, ठीक है। समझो ये हमारा सपोर्ट है, ये हमारा रेजिस्टेंस है, यहाँ पे करंट प्राइस चल रहा है। अब अगर यहाँ से मार्केट ऊपर गया तो यहाँ से क्या होगा, हायर चांसेस है कि यहाँ से मार्केट नीचे आएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये हमारा है रेजिस्टेंस का लेवल, क्लियर। अभी मान लेते हैं ये हमारा करंट प्राइस है, मैं यहाँ पे भी सी लिख देता हूँ, सी मतलब करंट प्राइस। अब अगर यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आता है सपोर्ट, तो यहाँ से मार्केट क्या होगा, हायर चांसेस क्या है कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा। तो यहाँ से मार्केट ऊपर जा रहा है क्यों? क्योंकि ये हमारा क्या है, ये हमारा सपोर्ट का लेवल है। <coughs> सॉरी, तो ये हमारा क्या है, सपोर्ट का लेवल है, और ये हमारा क्या है, रेजिस्टेंस का लेवल है। अब ये support and resistance कैसे चेंज हो जाता है, मान लेते हैं ये हमारा सपोर्ट है, ये हमारा रेजिस्टेंस है, यहाँ से मार्केट ऊपर गया, रेजिस्टेंस से मार्केट फॉल। अब ये हमारा दूसरा रेजिस्टेंस है। अब जैसे मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ गया, इसका मार्केट ने ब्रेकआउट कर दिया, तो अब क्या करेगा, जब वो ब्रेकआउट किया तो दूसरा जो रेजिस्टेंस है वहां से क्या होगा, नीचे की तरफ आएगा। तो पहले जो रेजिस्टेंस था जहां से मार्केट नीचे की तरफ आ रहा था, अभी यहाँ पे मार्केट ने उसका ब्रेकआउट कर दिया, अब वापस से उसके पास आएगा तो ये हमारा क्या बन जाएगा, सपोर्ट बन जाएगा। अब यहाँ से मार्केट अगेन ऊपर जाएगा, तो यहाँ से मार्केट ऊपर जा रहा मतलब क्या है, यहाँ पे कौन बैठे हुए हैं, यहाँ पे बायर बैठे हुए हैं, हमेशा याद रखना। लेकिन इसी जगह पे इसी के पास पहले क्या थे, सेलर बैठे हुए थे। क्यों? क्योंकि मार्केट नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा था रेजिस्टेंस के पास, तो वहां से मार्केट नीचे आएगा। लेकिन अभी क्या हुआ, मार्केट ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा था तो सपोर्ट के पास आ रहा था, तो यहाँ पे बायर बैठे हुए, यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा।
ठीक है, अगर आपको support and resistance अभी क्लियर में समझ में आ गया होगा, ये रफ था, अभी मैं इसको चार्ट में भी समझाऊं कि कैसे हम लोगों को support and resistance को मार्क करना है। Support and resistance मार्क करने के लिए आपको बस हमेशा ध्यान रखना है, किसी भी स्टॉक में support and resistance मार्क करो, किसी भी इंडेक्स में support and resistance मार्क करो, या कोई भी आप चार्ट में support and resistance मार्क करो, आपको ध्यान रखना है बस क्या, करंट प्राइस। आपको बस करंट प्राइस के हिसाब से ही support and resistance मार्क करना है। आपको सीपी याद रखना है, सीपी बोले तो करंट प्राइस, ठीक है। अब अगर ये हमारा करंट प्राइस है तो इसका रेजिस्टेंस कहाँ होगा, अगर ये हमारा करंट प्राइस है तो इसका रेजिस्टेंस इसके ऊपर होगा और इसका सपोर्ट क्या होगा, इसके नीचे होगा। तो अभी मैं जैसे चार्ट पे मार्क करूंगा तो ध्यान से समझना सारे स्टेप को कि support and resistance को मार्क करने के लिए आपको हमेशा क्या करना पड़ेगा, करंट प्राइस पे फोकस करना पड़ेगा। अगर आपको करंट प्राइस में प्रॉब्लम है तो फिर आप support and resistance सही तरीके से मार्क नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो बेसिक चीज़ें समझ में आया कि कैसे support and resistance मार्क होगा, क्लियर हुआ हल्का, मतलब समझ में आया कि हाँ एग्जैक्टली support and resistance होता क्या है
Yes sir.
सब लोगों को,
Yes sir, yes.
ठीक है, ओके, जस्ट अ सेकेंड, ठीक है, मैं भी आप लोगों को म्यूट कर देता हूँ और हम लोग देखेंगे कि चार्ट पे कैसे support and resistance को मार्क करना है। अभी एक चीज़ हमेशा आप लोग ध्यान रखना, support and resistance को मार्क अगर आप सही से कर लिए फिर उस पर ट्रेड भी करना होता है, ट्रेड में एंट्री एंड एग्जिट भी करना है, तो सारी चीज़ों को क्या करना पड़ेगा, आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। <coughs> अभी मैं आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों के चार्ट पे support and resistance को मार्क करके दिखाऊंगा। अभी मान लेते हैं कि आप इंट्राडे ट्रेडिंग करोगे, फाइव मिनट फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे support and resistance को कैसे मार्क करना है। तो किसी भी चार्ट पे अगर आपको support and resistance को मार्क करना है तो सबसे पहले बिना कुछ देखे और बिना कुछ समझे चार्ट को क्या करो, डेली टाइम फ्रेम पे चेंज कर दो। तो मैं क्या करूंगा, इस चार्ट को डेली टाइम फ्रेम पे चेंज किया। अब अगर डेली टाइम फ्रेम पे चेंज कर रहा हूँ, इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है कि यहाँ पे आपका जो एक कैंडल है ना वो एक दिन में कंप्लीट होता है। अगर मैं इसी को वन आवर के टाइम फ्रेम पे चेंज करूँ, it means कि यहाँ पे जो एक कैंडल है वो वन आवर में क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। अभी इसको मैं वीकली कर दूंगा तो it means क्या हुआ कि अब यहाँ पे एक कैंडल वन वीक में कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, चार्ट को डेली टाइम फ्रेम पे चेंज कर देना है। तो अभी मैंने क्या किया, बैंक निफ्टी के चार्ट को डेली टाइम फ्रेम पे चेंज कर दिया। अब जैसे आपने डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट को चेंज कर दिया, अब आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है क्या चीज़, कि कहाँ से प्राइस नीचे की तरफ आता है, कहाँ से प्राइस ऊपर की तरफ जाता है। बट उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको करंट प्राइस देखना है। करंट प्राइस का क्या मतलब होता है कि कहाँ पे अभी एग्जैक्टली बैंक निफ्टी चल रहा है। तो अभी देखोगे तो forty seven thousand four hundred फिफ्टी पे बैंक निफ्टी चल रहा है, तो इसका करंट प्राइस क्या है, इसका करंट प्राइस है ये वाला लेवल। तो हम लोग बोले हैं कि ये हमारा क्या है, करंट प्राइस है। अब अगर ये हमारा करंट प्राइस है और बैंक निफ्टी में हमें support and resistance को मार्क करना है, तो हमारा रेजिस्टेंस कहाँ होगा, करंट प्राइस के ऊपर हमेशा रेजिस्टेंस होता है और करंट प्राइस के नीचे हमेशा support होता है। एज सिंपल एज that. हमेशा याद रखना, करंट प्राइस के ऊपर रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का मतलब अगर उसके पास जाएगा तो मार्केट फॉल करेगा, और support, support हमेशा करंट प्राइस के नीचे, अगर इसके पास आता तो यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने देखा कि ये हमारा क्या है, करंट प्राइस है। अब अगर आपको यहाँ पे support and resistance को मार्क करना है तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि कौन ऐसा लेवल है, कौन ऐसा जगह है जहाँ से प्राइस नीचे की तरफ आया हो पास्ट में। क्योंकि टेक्निकल analysis का सिंपल सा मतलब है, टेक्निकल analysis का सिंपल सा मतलब है कि पास्ट के प्राइस के स्ट्रक्चर को देखकर प्रेजेंट का या फिर फ्यूचर का प्रेडिक्ट करना। अगर पास्ट में किसी एक लेवल से प्राइस नीचे की तरफ आया है तो फ्यूचर में भी क्या होगा, उस लेवल से प्राइस नीचे की तरफ आएगा। तो ये हमारा करंट प्राइस है। तो इसके पास्ट में हम लोग देखेंगे चार्ट पे कि कहाँ से प्राइस नीचे की तरफ आया है। तो अगर आप ये करंट प्राइस को देखोगे तो पास्ट में ये एक ऐसा जगह है जहाँ से प्राइस क्या हुआ है, नीचे की तरफ आया है। तो ये जो हमारा हाई है उसको हम लोग क्या करेंगे, मार्क करेंगे, ठीक है। एकदम बेसिक्स का, बेसिक्स का कॉन्सेप्ट है। जो हमारा हाई है उसको आप क्या करो, मार्क कर दो। अब इसको मार्क कर दिया, इसको मैं क्या बोलूँगा, इसको मैं बोलूँगा कि ये हमारा क्या है, रेजिस्टेंस एंड support है। अब यहाँ पे मैं इसको support भी क्यों बोल रहा हूँ, support मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि मान लेते हैं कि यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाता है और इसका ब्रेकआउट करके ऊपर जाता है, जब वापस से नीचे की तरफ आएगा तो यही रेजिस्टेंस हमारे लिए support भी बन जाएगा और यहाँ से मार्केट अगेन ऊपर की तरफ जाएगा। ओके, तो आपको बस हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना है कि एक बार देखोगे तो यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आया है तो ये हमारे लिए क्या है, रेजिस्टेंस है। करंट प्राइस के ऊपर ही हमेशा रेजिस्टेंस होता है। अभी वापस मार्केट इसके पास जाएगा तो क्या हो सकता है, हायर प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आएगा। क्यों? क्योंकि पास्ट में भी यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आया है। तो ये हमारा क्या हो गया, रेजिस्टेंस मार्क हो गया। तो जैसे आपने रेजिस्टेंस मार्क कर दिया, उसके आसपास आपको अगर कोई ऐसा लेवल दिख रहा है कि वहाँ से भी मार्केट क्या हुआ है, नीचे की तरफ आया, तो आप उसको भी मार्क कर सकते हो। और वो जो हमारा जोन बनेगा उसी को हम लोग बोलेंगे सप्लाई जोन, ठीक है। अभी जो मैंने यहाँ पे इस जोन को मार्क किया, इसको हम लोग बोलेंगे, अब यहाँ पे एक जोन बन गया, ये जो आप यहाँ पे जोन देख रहे हो ना, ये दोनों लाइन के बीच में जो जोन बना, इसको हम लोग बोलेंगे सप्लाई जोन। यहाँ पे कौन बैठे हुए हैं, यहाँ पे बैठे हुए हैं सेलर। जब कभी भी मार्केट इस जोन के अंदर इंटर करेगा, यहाँ से मार्केट क्या होगा, नीचे की तरफ फॉल करने की कोशिश करेगा। तो सिंपल सा लॉजिक है कि आपको करंट प्राइस पे पहले फोकस करना है और support and resistance को मार्क करने के लिए सबसे पहले ऊपर देखो कि कहाँ से प्राइस नीचे की तरफ आया। तो ये हमारे लिए क्या हो गया, रेजिस्टेंस हो गया। अब हम लोग को देखना है support. तो support क्या होगा, हमेशा करंट प्राइस के नीचे होगा, मैंने आपको पहले ही बताया। तो हम लोग देखें कि करंट प्राइस के नीचे पास्ट में कौन ऐसा जगह है जहां से प्राइस ऊपर की तरफ गया हो। तो यहाँ पे देखना, मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल मार्क करने जा रहा हूँ, आप इसको ध्यान से देखना तभी आपको समझ में आएगा।
अभी मैंने इस लेवल को मार्क किया। अब इसको मार्क करने का रीज़न क्या है कि देखो यहाँ से मार्केट पहले एक बार ऊपर गया और इसी लेवल को टच करके मार्केट यहाँ से क्या हो गया था, नीचे की तरफ फॉल किया। तो अगर नीचे की तरफ फॉल कर रहा है इसका मतलब कि ये हमारे लिए क्या है, रेजिस्टेंस है। अब जैसे मार्केट ने इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट कर दिया, अब वही रेजिस्टेंस हमारे लिए क्या बन गया, support बन गया। अब देखोगे तो मार्केट जब कभी भी इस लेवल के पास आ रहा तो यहाँ से मार्केट क्या हो रहा है, support लेके ऊपर की तरफ जा रहा। अगेन वापस आया मार्केट इसी लेवल के पास, हो सकता है कि मार्केट support लेके यहाँ से ऊपर की तरफ चला जाए, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे सिंपल सा एक support के लेवल को मार्क किया। तो ये हमारा क्या है, support है। तो इसको भी मैं हम लोग नाम दे देते हैं क्या कि support and resistance. अब इसको भी मैं रेजिस्टेंस क्यों बोल रहा हूँ, इसको रेजिस्टेंस मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि मान लेते हैं कि मार्केट इसका ब्रेकडाउन करके नीचे आ गया, अब अगर वापस से ऊपर की तरफ जाएगा तो वही support हमारे लिए क्या है, रेजिस्टेंस का काम करेगा और यहाँ से मार्केट अगेन नीचे के साइड फॉल करेगा। ओके, तो अभी हम लोगों ने डेली टाइम फ्रेम पे support and resistance को मार्क कर लिया। जब कभी भी चार्ट पे आप डेली टाइम फ्रेम पे support and resistance को मार्क कर दो, जब आपका ये स्टेप सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद चार्ट को क्या करो, आवरली टाइम फ्रेम पे चेंज कर दो। तो अभी मैं क्या करूँगा, इस चार्ट को वन आवर के टाइम फ्रेम पे चेंज करूँगा। सबसे पहला स्टेप हमारा क्या था, सबसे पहला स्टेप हमें चार्ट को डेली टाइम फ्रेम पे चेंज करके support and resistance को मार्क कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, आपको चार्ट को डेली टाइम फ्रेम पे change support and resistance mark करने के लिए आवरली टाइम फ्रेम पे चेंज कर दो। तो ऊपर हम लोगों ने जोन ऑलरेडी बना रखा है जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, सप्लाई जोन। इसके साथ साथ हमारा एक होता है डिमांड जोन। अभी आपको support and resistance के साथ साथ सप्लाई एंड डिमांड दोनों समझ में आएगा। सप्लाई जहाँ पे कहाँ पे बनता है, रेजिस्टेंस के पास बनता है, और डिमांड कहाँ पे बनता है, हमेशा support के पास बनता है। अभी भी हम लोगों ने क्या किया, support के पास कोई डिमांड जोन नहीं बनाया, ठीक है। अभी यहाँ पे हम लोग देखोगे तो support के पास कोई डिमांड जोन नहीं बनाया। तो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक सिंपल सा डिमांड जोन ड्रॉ करता हूँ। तो डिमांड जोन में इसको ड्रॉ करूंगा और इसको मार्क करने का क्या रीज़न है, देखो यहाँ से मार्केट ऊपर गया, यहाँ से नीचे, फिर अगेन ऊपर, यहाँ से मार्केट फॉल किया, जैसे मार्केट ऊपर की तरफ गया फिर यहाँ से फॉल, और एग्जैक्टली इसी जोन के अंदर इंटर करने के बाद मार्केट क्या करता है, अगेन ऊपर की तरफ जाता है, अगेन इस जोन के अंदर इंटर करता है, यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाता है। अभी वापस से मार्केट इसी जोन के अंदर इंटर किया, यहाँ पे कौन बैठे हुए हैं, यहाँ पे बैठे हुए हैं बायर, यहाँ से मार्केट अगेन ऊपर की तरफ जाएगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी है, <coughs> सॉरी, ठीक है। तो ये हमारे लिए क्या है, अभी ये जो हमारा जोन बना इसको हम लोग बोलेंगे डिमांड जोन। यहाँ पे बायर बैठे हुए हैं, जब कभी प्राइस इस जोन के अंदर एंटर आएगा बायर एक्टिव हो जाएंगे और वो प्राइस को क्या करेंगे, ऊपर लेके जाएंगे। तो आपको क्या करना है, डेली टाइम फ्रेम पे support Resistance को मार्क करना, फिर आवरली टाइम फ्रेम पे चेंज करना। जब आवरली टाइम फ्रेम पे चेंज करके support and resistance को आपने मार्क कर लिया तो आपका अप्रॉक्स 80% काम यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अभी आपने क्या किया, 80% काम को कर दिया। अब यहाँ पे आपको सिंपल सा क्या काम करना है, चार्ट को 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चेंज करना है।
पहले डेली टाइम फ्रेम पे सपोर्ट को रेजिस्टेंस को मार्क कर लो, फिर उसके बाद आवरली टाइम फ्रेम पे support and resistance मार्क कर लो। Support and resistance मार्क करने का मतलब ही है कि आपको अब बस करंट प्राइस देखना है, और करंट प्राइस देखने के बाद आपको देखना है कि पास्ट में कहाँ से मार्केट नीचे आया जो हमारे लिए रेजिस्टेंस है, तो ये हमारे लिए क्या है, आवरली पे रेजिस्टेंस है। और करंट प्राइस के हिसाब से भी पास्ट में कहाँ से ऊपर की तरफ गया वो हमारे लिए सपोर्ट है। तो हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ से ऊपर गया, हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ गया, तो ये हमारा क्या है, सपोर्ट है। ओके, अभी भी हमारा करंट प्राइस हमेशा सेम रहेगा, ये चीज़ हमेशा याद रखना। उसके बाद जब आपने आवरली टाइम फ्रेम पे काम कर लिया, फिर क्या करो, चार्ट को 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चेंज करो। अब 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे जैसे आपने चार्ट को चेंज कर दिया, अब यहाँ पे आपको बहुत इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आ गया कि ये हमारा क्या है, रेजिस्टेंस का लेवल है, और जो हमारे लिए नीचे है वो हमारा क्या है, वो हमारा सपोर्ट का लेवल है। अब यहाँ पे अगर आपको कोई बाइंग अपॉर्चुनिटी दिखे, यहाँ पे आपको कोई बुलिश कैंडलस्टिक दिखे, तो यहाँ पे हम लोग बाइंग करेंगे, और यहाँ पे अगर हम लोगों को कोई बेयरिश कैंडल दिखे तो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सेल करेंगे। अब एक चीज़ हमेशा याद रखना, support and resistance का मतलब होता है कि अगर मार्केट सपोर्ट के पास आता है तो हम लोग बाइंग करेंगे, ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, बाइंग करेंगे। मार्केट अगर रेजिस्टेंस के पास जाता है तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सेल करेंगे। इसके बीच में आपको कुछ भी नहीं करना है, इसके बीच में आपको कुछ करना ही नहीं है। इसके बीच में मार्केट कुछ भी घूमता रहे फिरता रहे, आपको कुछ भी नहीं करना है। जब तक आप ये मेंटेलिटी से बाहर नहीं निकलोगे कि मुझे दिन भर में एक ही ट्रेड करना है, तब तक आप यहाँ पे सही से ट्रेड नहीं कर पाओगे। अब लोग क्या करते हैं कि हर दूसरे तीसरे कैंडल पे ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे, बट आपको ऐसा नहीं करना है। आपको एग्जैक्टली बॉटम पे बाई करना है और एग्जैक्टली टॉप पे सेल करना है। इसके बीच में आपको कुछ नहीं करना है। इसके बीच में अगर आप ट्रेड लेने की कोशिश करोगे तो आपका हायर चांसेस है कि सिर्फ और सिर्फ प्रीमियम खत्म होगा और आपको मैक्सिमम चांसेस है कि लॉसेज होगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे क्या समझ में आता है कि हमें सिर्फ सपोर्ट पे बाई करना है और रेजिस्टेंस पे सेल करना है। लेकिन बहुत सारे लोग ये चाहते हैं कि नहीं, मेरे को थोड़ा ज़्यादा ट्रेड करना है, मेरे को ज़्यादा अपॉर्चुनिटी दिखनी चाहिए, तो यहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हो, बट उसका क्या होता है, कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स होता है जो आपको फिबोनाची के मैं बारे में आपको बार-बार बता रहा हूँ। आपको फिर फिबोनाची रिट्रेसमेंट को यूज़ करना पड़ेगा। फिबोनाची रिट्रेसमेंट को यूज़ करने का सिंपल सा तरीका है, जो भी हमारा इंपल्स है अगर आप उसमें सिंपल सा फिबोनाची लगाओगे, देखो अभी मैं इस फिबोनाची में, अ, इंपल्स में फिबोनाची लगाया, ये हमारा इंपल्स इसमें मार्केट में लगाया तो ये 50 से लेकर 60 के बीच का एक गोल्डन जोन होता है, यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा तो यहाँ पे हम लोग बाइंग करेंगे, ये हम लोग को ऑलरेडी पता है। बट ये थोड़ा एडवांस लेवल है, अभी आप लोगों को ये सब चीज़ें क्लियर नहीं होगा, अभी सिर्फ support and resistance पे बात करते हैं। लेकिन अगर आपको इसके बीच में भी ट्रेड में एंट्री करना है तो आप बिल्कुल कर सकते हो, बट उसके लिए आपको क्या होना चाहिए, फिबोनाची के बारे में पता होना चाहिए। अगर आपको उसके बारे में नहीं पता है तो फिर आप यहाँ पे एंट्री नहीं कर पाओगे, ये याद रखना।
ठीक है, जब कभी भी आप किसी भी इम्पल्स में फिबोनाची को लगाओगे ना तो वो हमेशा क्या करेगा, ऐसे लेवल से मार्केट रिवर्स होता है जहाँ से मार्केट बहुत इंपॉर्टेंट support होता है। अगर ये 88 के पास से रिवर्स हो गया ऊपर की साइड तो 88 का लेवल एक स्ट्रॉन्ग support होता है, इसलिए यहाँ से मार्केट क्या हुआ, रिवर्स हुआ। अगर यहाँ से मार्केट नीचे की साइड आया, इट मीन्स कि यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट एक 88 का लेवल है जो कि एक तरीके से रेजिस्टेंस का काम किया है। देखो 0.885 है, वो एक्चुअल में क्या किया, यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम किया और यहाँ से मार्केट नीचे की साइड फॉल किया। तो यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है कि support and resistance को जब एक बार मार्क कर लोगे और उसके साथ साथ फिबोनाची को भी यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे तो आप यहाँ पे एक परफेक्ट ट्रेड में एंट्री करोगे। आपको ज़्यादा यहाँ पे कुछ लालच नहीं करना और इसके बीच में ट्रेड में एंट्री नहीं करना है। आपको सिर्फ बॉटम पे बाई करना है और टॉप पे यहाँ पे सेल करना और कुछ करना ही नहीं है, बीच में आपको कोई ट्रेड नहीं करना। अब ये सिंपल सा हमारा support and resistance मार्क है और इसी पे मैं ट्रेड करता हूँ और इसी पे भी आप लोगों को ट्रेड करना है। चार्ट में इसके अलावा आपको कुछ करना ही नहीं है। चार्ट को आप जितना सिंपल और जितना अच्छे से रखोगे आपको उतना चार्ट रीड करना आएगा, उतना चार्ट आपको समझ में आएगा, उतने आप सही से समझ पाओगे कि हाँ एग्जैक्टली मार्केट किस तरफ जाने वाला है। अब यहीं पे मैं अगर 10-20 इंडिकेटर को यूज़ लगा दूँ, मान लेते कोई भी इंडिकेटर मैं लगा देता हूँ, ठीक है, चलो मैं यहाँ पे मान लेते हैं पाइवट पॉइंट का हाई एंड लो लगा दिया, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट मान लेते हैं बहुत सारे लोग जो है ना अलग-अलग तरीके का जो है ना ये लगा के रखते हैं। मानो मैं यहाँ पे मूविंग एवरेज भी लगा देता हूँ, मूविंग एवरेज क्रॉस ओवर, इसको नीचे कर देता हूँ। अब ऐसा भी उन लोगों का चार्ट दिखेगा। अब ये, ये तो दो ही इंडिकेटर मैंने लगाया, इसमें मैं एक दो इंडिकेटर और जोड़ता हूँ, इसमें मैं लगा देता हूँ। अच्छा दो से ज़्यादा तो लगा नहीं सकते, बट कोई बात नहीं है। अभी यहाँ पे देखो ना तो कुछ इस तरीके का उनका चार्ट दिखेगा। अब ये क्लियरली समझ में ही नहीं आ रहा है कि ये कहना क्या चाहता है। अब जब ये लाइव मार्केट में आपको दिखेगा तो कुछ समझ में ही नहीं आएगा, तो इसलिए आप लोगों को क्या करना, कोई भी इंडिकेटर वगैरह यहाँ पे नहीं लगाना है। अब बहुत सारे लोग इंडिकेटर में क्या करते हैं, मूविंग एवरेज भी लगा के रखते हैं, तो आप यहाँ पे मूविंग एवरेज लगाओ या कुछ भी लगाओ, वो सबसे उतना कोई परफेक्टली काम ये करता नहीं है। इसको भी लोग लगा के रखते हैं और इसके हिसाब से भी वो ट्रेड करने की कोशिश करते हैं, बट पता नहीं कैसे उन लोगों को समझ में आता है ये इंडिकेटर वगैरह। स्टार्टिंग में तो मैं भी यूज़ करता था इंडिकेटर को, बट ये सब उतनी परफेक्टली वर्क नहीं करती, और जब लाइव मार्केट चलेगा तो उस पर आप लोगों को एंट्री मिलेगी नहीं मिलेगी उसकी भी कोई गारंटी नहीं होती है। तो चार्ट को क्या करना है, सिंपल रखना है। अब ये जो एक बार चार्ट यहाँ से आ गया नीचे की तरफ, अब यहाँ से अगर ऊपर चला जाता है तो अगर एक बार ऊपर चला गया तो अब वो चेंज नहीं हो सकता, लेकिन इंडिकेटर कोई उसकी गारंटी नहीं होती कि कब वो क्या बताता है, कभी सेलिंग करो कभी बाइंग करो कहीं भी कुछ। और प्लस वो अगर आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी दिखाता भी है कभी-कभी तो वो क्या करेगा, अगर यहाँ पे मार्केट है और यहाँ से मार्केट इस तरफ घूम जाएगा, यहाँ तक इतने पॉइंट ट्रैवल करके ऊपर जाएगा, फिर वो बोलेगा कि अच्छा आप यहाँ पे बाइंग कर लो, इतना पॉइंट तो आपका छूट गया। लेकिन अगर सिर्फ आप यहाँ पे प्राइस एक्शन को फॉलो करोगे, support and resistance को, तो आप एग्जैक्टली इसी जगह पे बाइंग करोगे।
ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, support and resistance को मार्क करना है। तीन स्टेप बस याद रखना है। पहला स्टेप, चार्ट को डेली टाइम फ्रेम पे चेंज करो, करंट प्राइस को देखो, उसके ऊपर Resistance को मार्क करो, उसके नीचे support को मार्क करो। फिर आवरली टाइम फ्रेम पे चेंज करो, करंट प्राइस को देखो, उसके ऊपर Resistance को मार्क करो, उसके नीचे support को मार्क करो। फिर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चेंज करके देख लो कि यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट support and resistance बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ यहाँ पे कोई भी ऐसा support and resistance नहीं बन रहा, मेरे लिए यहाँ पे मार्केट है, यही हमारा support है। अगर कल मार्केट देख रहा हूँ, मैं अभी आपको बोलता हूँ, कल अगर मार्केट थोड़ा सा गैप अप या फ्लैट खुलता है और मार्केट इसी जोन के अंदर एंटर करेगा और यहाँ पे मुझे कोई बुलिश कैंडलस्टिक दिखेगा तो मैं यहाँ पे बाइंग करूँगा और वो बाइंग करने के बाद ट्रेड भी डालूंगा आप लोगों के ग्रुप में, स्क्रीनशॉट डालूंगा, ठीक है। तो इसको आप लोग कल ध्यान से देखना। और यही सेम support and resistance मैं अभी ही छोड़ता हूँ, जब मैं कल वापस से क्लास लूंगा ना तो आप लोग देखना मार्केट इसी लेवल को support क्या करेगा, इसी support and resistance को वैल्यू देगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा फिबोनाची का भी इंपॉर्टेंट लेवल्स होता है, तो ये जो हमारा इम्पल्स है ना, इसके बीच में ये जो 50 से लेकर 60 के बीच का जोन होता है, ये भी हमारे लिए क्या होता है कि इंपॉर्टेंट support and resistance का काम करता है। बट ये अभी आप लोगों को उतना क्लियरली समझ में नहीं आ रहा, बट कोई बात नहीं है। जब कभी भी मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जाएगा, यहाँ से मार्केट अगेन फॉल करेगा इस जोन से, जिसको हम लोग बोलते हैं गोल्डन जोन, वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, बट यहाँ से मार्केट अगेन फॉल करेगा। तो यही सेम चार्ट रहेगा मेरा कल के लिए बैंक निफ्टी का, और इसी के हिसाब से मैं कल क्या करूँगा, ट्रेड में एंट्री करूंगा। और कल का जो ट्रेड होगा आप लोग देखना एग्जैक्टली इसी पे मैं ट्रेड करूंगा, ठीक है। अभी सेम ऐसा ही support and resistance आपको क्या करना है, बैंक निफ्टी में भी मार्क करना है, उसको भी सॉरी निफ्टी के चार्ट में भी मार्क करके दिखा देता हूँ। बट अभी आप लोग बताओ, थोड़ा सा बेसिक चीज़ें समझ में आया कि कैसे आपको support Resistance को मार्क करना है?
Yes. Yes sir.
सब लोगों को समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है,
डिमांड जोन बताना सर, डिमांड जोन।
सर एक डाउट था।
बोलिए।
सर वो जैसे अभी तो आपने बताया कि पहले डे टाइम फ्रेम में, फिर आवरली 15 मिनट्स, और सर सेम स्टॉक में अगर आपको लेना हो सर तो उसमें क्या करेंगे, वीकली डेली और कैसे करेंगे, या फिर मंथली वीकली डेली करेंगे?
अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए करना है तो पहले आप मंथली देख लो, फिर वीकली देख लो और डेली पे एंट्री कर लो, ठीक है।
लॉन्ग। ओके सर, यही मेरा डाउट।
अगर आपको स्विंग ट्रेडिंग करना है, बोलिए,
सर मैं सर मैं ये पूछना चाह रहा था।
हाँ सर, मेरा एक डाउट था।
एक एक करके बोलिए प्लीज़।
हाँ सर, ये अगर स्कैल सर स्कैल्पिंग अगर करना हो तो उसके लिए भी टाइम फ्रेम फिर और छोटा लेना पड़ेगा।
चलो पहले मैं बोल देता हूँ।
हाँ, अगर आपको स्कैल्पिंग, स्कैल्पिंग करना है तो आपको टाइम फ्रेम फिर और छोटा करना पड़ेगा। आपको क्या करना है, स्कैल्पिंग करना है तो आप क्या करो, आवरली टाइम फ्रेम पे support Resistance को मार्क करो, फिर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे support Resistance मार्क कर लो, फिर डायरेक्ट 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे support Resistance को मार्क करो और 1 मिनट 3 मिनट के कैंडल्स को देखकर एंट्री एंड एग्जिट करो,
Okay sir, thank you.
ठीक है
मैं बोलूँ सर?
जी। बोलिए।
अ, सर मेरा नाम ज़िरक है और मैं पाकिस्तान से हूँ। मैं बैच वन से आपके साथ हूँ, लेकिन अभी तक मुझे एक चीज़ समझ नहीं आ रहा है। आप लोगों का वहाँ पे जो स्टॉक एक्सचेंज है वो अलग है, हमारे यहाँ पर पी एस एक्स है, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज। लेकिन मुझे अभी तक एक चीज़ सबसे अभी तक समझ नहीं आ रहा कि ये सपोर्ट, अब जब आप सपोर्ट को हाईलाइट करते हैं ना, तो आप सपोर्ट के लिए एक लाइन लगा लेते हैं, लेकिन आप उस पीक वाले को पकड़ लेते हैं कि यार ये इसका पीक है, ये इसका सपोर्ट है और ये इसका रेजिस्टेंस है। यानी आप एक दो चार कैंडल्स को या चार जो हिट हो रहे हो आप उन्हें पकड़ते हैं। अब मैं जब ड्रा करता हूँ मेरे पास ऐसे कई सारे यानी पीक आते हैं, मतलब मेरे पास तीन चार पीक आ जाते हैं। एक पीक बहुत ऊपर है, एक थोड़ा सा नीचे है, तीसरा पीक फिर ऊपर है, चौथा फिर थोड़ा और नीचे है। तो ये मुझे समझ नहीं आ रहा है कि किस वाले को फिर मैं जो है वो रेजिस्टेंस मानूं, किस वाले को मैं सपोर्ट मानूं। काइंडली अगर थोड़ा बहुत यहाँ पे ये बता दें सर।
ठीक है, ओके, समझ गया। अभी देखो मैं आपको समझाता हूँ, ये निफ्टी का चार्ट है ना, अभी यहाँ पे ध्यान से देखना, आपको समझ में आए कि विक को लेना या बॉडी को लेना, ये कोई मैंडेटरी नहीं है, आप दोनों को ले सकते हो। Support and Resistance को मार्क करने का सबसे पहला स्टेप मैंने क्या बोला, डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट को चेंज करो। तो अभी हम लोगों ने क्या किया, डेली टाइम फ्रेम पे चेंज किया। तो अभी आपको देखना है करंट प्राइस। अभी देखो करंट प्राइस क्या चल रहा है, ये रहा हमारा करंट प्राइस। तो करंट प्राइस के ऊपर हमारा रेजिस्टेंस होगा, करंट प्राइस के ऊपर हमारा रेजिस्टेंस होगा, करंट प्राइस के नीचे हमेशा support होता है, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को क्लियर होना चाहिए। अभी अगर मैं यहाँ पे support और रेजिस्टेंस को मार्क करूँगा तो ये जो हमारा सबसे हाई पॉइंट है, जो हमारा वीक का हाई पॉइंट है, मैं उसको मार्क करूँगा, ठीक है। तो मैं क्या करा, इसको मार्क कर लिया। और उसके बाद क्या करूँगा, मुझे यहाँ पे एक जोन भी बनाना है। जोन का क्या मतलब होता है, जो हमारा सप्लाई जोन कहलाएगा। अभी देखो यहाँ पे जो दूसरा कैंडल है उससे पहले इसका भी मैं विक के हाई को मार्क करूँ या रेड कैंडल का जो हाई है मैं उसको भी मार्क कर सकता हूँ। मैं इसको भी मार्क कर सकता हूँ या ग्रीन कैंडल के इस हाई को भी मार्क कर मार्क कर सकता हूँ। ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है कि आपको एग्जैक्टली सेम है। देखो सबका support and Resistance अलग-अलग होता है, सब अपने हिसाब से मार्क करते हैं, ठीक है। तो अभी जो मैंने यहाँ पे एक जोन बनाया, अब ये हमारा क्या है, प्रॉपर एक सप्लाई जोन है। अब मैंने यहाँ पे क्या किया, इस कैंडल के हाई को लिया, अब इस कैंडल के मैंने बॉडी को लिया, इस कैंडल के हाई को भी लिया। बस हमें ये ध्यान रखना है, एक ऐसे लेवल को मार्क करना है जहाँ पे बहुत सारे कैंडल, मैक्सिमम कैंडल के विक एंड बॉडी टच हो जाए। ध्यान से समझना, मैक्सिमम कैंडल के विक एंड बॉडी को टच हो जाए। तो अभी यहाँ पे कितने सारे कैंडल्स के विक एंड बॉडी टच हो गए, इसके बॉडी टच हो गए, इसके भी विक टच हो गए, इसके भी विक टच हो गए और इसके भी विक टच हो गए। तो यहाँ पे चार पांच कैंडल टच हो गए। अब ये जो हमारा प्रॉपर एक जोन बना, ये हमारा बना क्या, ये बना हमारा सप्लाई जोन। जब कभी मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जाएगा, इस जोन के अंदर एंटर करेगा, यहाँ से मार्केट फॉल करेगा। तो अभी हम लोगों ने यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम पे रेजिस्टेंस को क्या किया, मार्क कर लिया। सिंपल रेजिस्टेंस जैसे मार्क हो जाता, फिर हमें क्या करना है, support को मार्क करना है। अभी देखो ये हमारा करंट प्राइस है, तो हम लोग पास्ट में देखेंगे कि कहाँ से प्राइस ऊपर की तरफ गया support लेकर। तो अभी मैं इस लेवल को मार्क किया। अब इस लेवल को मार्क करने का क्या रीज़न है, अब इसको आप लोग ध्यान से देखना।
पहले यहाँ से मार्केट ऊपर गया, इस कैंडल को रिजेक्शन मिला, फिर इस कैंडल को रिजेक्शन मिला, फिर इस कैंडल को रिजेक्शन मिला और यहाँ से मार्केट फॉल कर गया। तो ये हमारा क्या है, कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस का लेवल है। लेकिन अभी मार्केट ने क्या किया, इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट करके ऊपर की तरफ गया। तो जैसे मार्केट ने इस जगह पे रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट कर दिया और वापस नीचे की तरफ आया, तो यहाँ से देखोगे तो मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ गया, फिर अगेन नीचे की तरफ आया, तो अब यहाँ से क्या हो सकता है, सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ मार्केट जा सकता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने डेली टाइम फ्रेम पे क्या किया, अभी एक सपोर्ट के लेवल को मार्क किया। लेकिन अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक जोन मार्क करना चाहता हूँ। तो इसको मैं अगर थोड़ा सा और क्या करूँगा, जूम आउट करूँ और यहाँ पे मैं इस लेवल को मार्क करूँ, ठीक है। अब इस लेवल को मैं क्यों मार्क किया, क्योंकि इसमें इस कैंडल का भी वीक आ गया, इसका भी वीक आ गया, इसका भी वीक बॉडी आ गया, इसका भी बॉडी आ गया और इस कैंडल का भी क्या आ गया, वीक आ गया। अब यहाँ पे क्या हुआ, प्रॉपर एक जोन बना और इस जोन को हम लोग क्या बोलेंगे, इस जोन को हम लोग बोलेंगे डिमांड जोन। यहाँ पे कौन बैठे होंगे, यहाँ पे बायर बैठे होंगे। जब कभी भी प्राइस क्या होगा, इस जोन के अंदर एंटर करेगा, यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, सबसे पहले support and resistance को मार्क करना है। अब यहाँ पे हम लोगों ने प्रॉपर एक जोन बना लिया, ये हमारा सप्लाई जोन है, ये हमारा डिमांड जोन है। डेली टाइम फ्रेम पे जब आपका ये काम हो जाए, उसके बाद आपको क्या करना है, चार्ट को वन आवर के टाइम फ्रेम पे चेंज करना है, ठीक है। वन आवर के टाइम फ्रेम पे हम लोगों ने यहाँ पे चार्ट को चेंज कर दिया। अब देखो यहाँ पे प्रॉपर चार्ट एकदम प्रॉपर सिंपल रखना और कुछ नहीं करना। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, यहाँ से मार्केट ऊपर गया, यहाँ से मार्केट फॉल किया, फिर अगेन ऊपर यहाँ से फॉल कर रहा था, लेकिन next day market gap up हुआ और यहाँ से मार्केट फॉल कर गया। तो ये हमारे लिए क्या है, कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस है। फिर यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, इसका ब्रेकआउट कर दिया, वापस इसका क्या किया, रीटेस्ट, फिर यहाँ से मार्केट ऊपर गया। अगेन जब वापस इस लेवल के पास आया तो अगेन यहाँ से मार्केट ऊपर चला गया। क्यों? क्योंकि ये हमारा सपोर्ट बन गया। फिर अगेन ऊपर की तरफ गया, अभी वापस इस लेवल के पास आया तो पास्ट में हम लोगों ने देखा है कि यहाँ से मार्केट एक बार ऊपर गया और वापस इस लेवल के पास आएगा तो अगेन यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी है। ओके, तो ये हमारा क्या निफ्टी का चार्ट है। तो अभी हम लोगों ने क्या किया, आवरली टाइम फ्रेम पे support Resistance को मार्क किया। तो यहाँ पे ये ऑलरेडी डेली टाइम फ्रेम वाला ही काम करेगा। क्यों? क्योंकि करंट प्राइस हमारा एग्जैक्टली अभी सपोर्ट के पास है। अगर ये मान लेते हैं कि इस जगह पे होता तो हम लोग इस लेवल को मार्क करते हैं, लेकिन जो डेली पे हम लोगों ने मार्क कर दिया वही हमारा आवरली पे भी मैच कर गया। क्यों? क्योंकि मार्केट अभी हमारा क्या है, सप्लाई जोन, डिमांड जोन के पास ही है। तो जब आपने देखा कि हमारा डेली पे भी support Resistance प्रॉपर मार्क हो गया, आवरली पे भी हमारा support and resistance proper mark हो गया, उसके बाद क्या करो, चार्ट को 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चेंज कर दो, ठीक है। अभी हम लोगों ने यहाँ पे चार्ट को 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चेंज कर दिया। अभी इस चार्ट में हमेशा याद रखना, आपको बीच में कुछ भी नहीं करना है। इस जोन को क्या करना है, बीच में आपको कुछ भी नहीं करना। अगर मान लेते हैं कि यहाँ से प्राइस अगर ऊपर की तरफ गया तो आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना, नीचे आया तो आपको यहाँ पे बाइंग कर लेना है, ठीक है। मार्केट ऊपर की तरफ गया, अब इसके बीच में आपको कुछ भी नहीं करना। प्रॉपर जब रेजिस्टेंस के पास आपको कोई पॉइंट मिले, कोई ऐसा बेयरिश चीज़ दिखे, तो वहाँ पे आपको क्या करना है, फिर सेल करना है। अब इसके बीच में आपको जो भी टारगेट है, ये टारगेट हो, ये टारगेट हो, वहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लो। अब यहाँ पे मान लेते हैं मार्केट, अब यहाँ पे हम लोग कैसे एंट्री करेंगे, यहाँ को आपको एंट्री करने के लिए आपको पता होना चाहिए फिबोनाची के बारे में, बट फिबोनाची हम लोग थोड़ा आगे में डिस्कस करेंगे। बट अगर आपको आइडिया नहीं है, मैं आपको बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ। यहाँ पे हम लोगों ने फिबोनाची लगाया, ये 50 से लेकर 60 के बीच का जोन मैंने आपको पहले भी बताया था कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से मार्केट रिवर्स कर गया, ठीक है। अभी वापस से देखो, फिर अगेन क्या हुआ, इसके बीच में यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ गया, यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ गया। ये चीज़ आप पहले भी पता लगा सकते हो कि मार्केट कहाँ से ऊपर जाएगा या फिर कहाँ से मार्केट नीचे की तरफ जाएगा। कैसे, बस सिंपल सा फिबोनाची के टूल को सेलेक्ट करना। अभी मैं क्या करूँगा, इस इंपल्स में फिबोनाची लगाया, एग्जैक्टली मार्केट 50% के लेवल को टच किया, फिर यहाँ से मार्केट रिवर्स हो गया। तो इस तरीके से आप बीच में भी एंट्री कर सकते हो, बट वो सब चीज़ें क्या होगी, जब आपको पहले बेसिक चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएगा, फिर मैं आपको सिखाऊंगा फिबोनाची के भी बारे में, तो आप वहाँ पे ट्रेड में एंट्री करना। अभी हम लोगों ने 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे support and resistance मार्क कर लिया। अब जैसे मार्केट इस लेवल के पास आएगा तो फिर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे बाइंग करेंगे और जो हमारा ऊपर टारगेट होगा उसको हम लोग डिसाइड करेंगे, वहाँ पे अपने प्रॉफिट को बुक कर लेंगे। अभी देखो फिर अगेन मैं एक चीज़ बोलता हूँ, कल अगर मार्केट इसी कंडीशन के हिसाब से ओपन हुआ तो मैं क्या करूँगा, फिर अगेन यहाँ पे पुट बाई करूँगा। क्यों? क्योंकि सिंपल सा लॉजिक है, 50 से लेकर 60 के बीच का जो जोन होता है वो हमारा क्या होता है, गोल्डन जोन होता है, जहाँ से मार्केट क्या करता है, मैक्सिमम टाइम रिवर्स करता है। तो ये हमारा एक जोन बना, ये हमारा क्या बना, एक जोन बना। अभी मार्केट क्या है, इसके नीचे है, ठीक है। अब अगर यहाँ से मार्केट उसके पास जाता है, इस जोन के अंदर एंटर करेगा, यहाँ पे कोई बेयरिश कैंडल मुझे दिखेगा तो मैं यहाँ से पुट बाई कर लूंगा इस टारगेट के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना पड़ेगा, ट्रेड प्लान करना पड़ेगा। अगर मार्केट मान लेते हैं थोड़ा सा गैप, इसका ब्रेकडाउन कर देता है, मान लेते हैं फॉर एग्जांपल इसका ब्रेकडाउन कर दिया, तो अब जैसे इसको रिटेस्ट करेगा फिर अगेन मैं क्या करूंगा, यहाँ पे पुट बाई कर लूंगा। तो इस तरीके से आपको support and resistance को प्रॉपर तरीके से मार्क करना है और उसी हिसाब से आपको क्या करना है, ट्रेड में एंट्री करना है। अभी देखोगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, मार्केट अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं कर पा रहा, प्रीवियस हाई को ब्रेक मार्केट नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं कर पा रहा, आप इसको ध्यान से देखना। यहाँ से मार्केट ऊपर गया, यहाँ से मार्केट फॉल, फिर अगेन मार्केट ऊपर गया, यहाँ से मार्केट फॉल, फिर मार्केट गैप अप खुला लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया, मार्केट यहाँ से फॉल, फिर अगेन इसी ट्रेंड लाइन को टच करके नीचे की तरफ आ रहा है। तो जैसे इस ट्रेंड लाइन के पास अगेन जाएगा तो मार्केट यहाँ से क्या करेगा, नीचे की साइड फॉल करेगा। तो आपको क्या करना है, ट्रेंड लाइन को अभी मार्क करके रखना है। अभी आप देखोगे तो मार्केट क्या कर रहा है, डाउन ट्रेंड में आ गया थोड़ा थोड़ा, ठीक है। 15 मिनट का टाइम फ्रेम पे मार्केट क्या कर रहा है, अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। आप यहाँ पे ध्यान से देखो इस चार्ट को।
ये हाई फॉल, फिर जैसे हाई गया इसी ट्रेंड लाइन से फॉल, फिर अगेन गया गैप अप, सस्टेन नहीं किया, नीचे आया, फिर अगेन इसी लाइन को टच किया, यहाँ से फॉल। तो इसका क्या होगा, सेम चीज़ रिपीट होगा, हम लोग को पता है टेक्निकल analysis में। जैसे इसके पास जाएगा, अगर यहाँ पे मिलेगा तो मैं तो हंड्रेड परसेंट कहता हूँ कि यहाँ पे तीन चार लॉट लगाऊंगा पुट का। कल देखना आप लोग, अगर मेरे को इस ट्रेंड लाइन के पास और इस गोल्डन जोन के अंदर एंट्री मिला तो यहाँ पे तीन चार लॉट में बाई करूँगा, निफ्टी का हो या फिर बैंक निफ्टी का हो, कुछ का भी हो। अगर ऐसा मेरे को अपॉर्चुनिटी दिखता है तो मैं प्रॉपर ट्रेड करूँगा और उसका स्क्रीनशॉट भी मैं क्या करूँगा, ग्रुप में डालूंगा आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को ये चीज़ अच्छे से समझ में आए। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, support and resistance को मार्क करना है और जैसे आपको सपोर्ट पे मार्केट मिले तो बाइंग करो और रेजिस्टेंस पे मिले तो सेल करो। इसके बीच में आपको कुछ नहीं करना है, इसके बीच में सेलर का काम होता है पैसा कमाने का। आप अगर ऑप्शन बायर हो तो आपको सिर्फ बॉटम पे बाई करना है, टॉप पे सेल करना है, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है। तो ये हमारा सिंपल सा चार्ट है, सिंपल से हमारा ट्रेंड लाइन है, support and resistance है और इसी हिसाब से आपको क्या करना है, ट्रेड में एंट्री करना है। यहाँ पे भी अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन मार्क हो रहा है। ये हमारा क्या है, बैंक निफ्टी का चार्ट है। मार्केट इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, क्यों? क्योंकि देखो यहाँ से मार्केट ऊपर गया, नीचे की तरफ आया, फिर अगेन ऊपर गया, नीचे की तरफ आया, फिर अगेन ऊपर, नीचे की तरफ आया, फिर अगेन ऊपर, यहाँ पे मार्केट ने इसका फॉल्स ब्रेकआउट दिया, फिर अगेन फॉल, फिर ऊपर की तरफ गया, फिर यहाँ से मार्केट नीचे आया। तो क्या हो रहा है, मार्केट इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। फिर अगर मार्केट कल थोड़ा सा फ्लैट गैप अप खुल गया, इस जोन के अंदर एंटर करेगा, फिर अगेन यहाँ से मैं क्या करूँगा, पुट बाई करूँगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोगों को क्या करना है, ट्रेड में प्लान करना। और देखो यहाँ पे मैंने कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं लगाया, क्या सिर्फ support and resistance, ट्रेंड लाइन और फिबोनाची को यूज़ कर रहा हूँ। और आपको भी सिंपल ये ट्रेंड लाइन, support and resistance और फिबोनाची को यूज़ करना है। और जो कॉन्सेप्ट बताया हूँ कि डेली टाइम फ्रेम पे support and resistance को मार्क करो, आवरली टाइम फ्रेम पे support and resistance को मार्क करो, फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे support and resistance को देख लो और उसके हिसाब से फिर आपको क्या करना है, ट्रेड में एंट्री करना। अगर कोई ट्रेंड लाइन मार्क हो रहा तो ट्रेंड लाइन मार्क कर लो, जैसे कि यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन मार्क हो रहा था, मैंने उसको भी मार्क कर लिया। अब इस चार्ट में मैं कुछ भी नहीं करूँगा। कल देखना मार्केट अगर ओपन हुआ पूरे दिन मार्केट चलेगा, मार्केट ये सारे लेवल्स को कल फॉलो करेगा और कल इवनिंग में मैं इसको बिना चेंज करे हुए एक लेवल स्क्रीनशॉट कर लो। अगर आपको लगता है कि मैं इसमें कोई चेंजेस करूंगा तो आप इसका स्क्रीनशॉट कर लो। बैंक निफ्टी का भी आप स्क्रीनशॉट कर लो लेवल का, देखना कल एग्जैक्टली सेम यही लेवल रहेगा और मार्केट इसी लेवल्स को फॉलो करेगा। अगर मैं ये चीज़ इतने कॉन्फिडेंटली बोल रहा हूँ क्योंकि मैं जितने भी क्लासेस लेता हूँ support and resistance बताता हूँ ना, मार्केट एग्जैक्टली उसी support and resistance को फॉलो करेगा। मैं इसका हंड्रेड परसेंट नहीं कि मार्केट एग्जैक्टली उसी को करेगा, बट ये प्रोबेबिलिटी है, हायर चांसेस है और मेरे को पता है कि इसकी हायर प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट इसको support and resistance को फॉलो करेगा, इसलिए क्योंकि ये पास्ट में भी ऐसा ही करता हुआ आ रहा है, इसलिए मैं अभी बोल रहा हूँ और आगे भी करेगा। ठीक है, तो टेक्निकल analysis का सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, पास्ट के प्राइस के स्ट्रक्चर को देखकर प्रेजेंट का या फिर फ्यूचर का प्रेडिक्ट करना, और इसमें कुछ एक्स्ट्रा चीज नहीं है। आई होप अभी आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम लोग को support and resistance को मार्क करना है। क्लियर हुआ सब लोगों को?
सर, अ, मैं चार्ट के बारे में
सर ये फिफ्टीन मिनट में ड्रॉ करने की जरूरत नहीं होती है क्या चार्ट पे?
एक एक करके बोलिए प्लीज़।
फिफ्टीन मिनट में भी support and resistance ड्रॉ करने की जरूरत नहीं होती क्या, क्योंकि अपने को इंट्राडे करना है। कि अभी जो अपने डे डे पे निकालना वो तो बहुत मतलब हाई लेवल पे है ना।
15 मिनट में भी support and resist support and resistance आपको 15 मिनट में भी ड्रॉ करने की ज़रूरत पड़ेगी, तब जब आपका मार्केट के पास ऑलरेडी, अभी देखोगे तो मार्केट सपोर्ट के पास है, तो अब यहाँ पे आप क्या सपोर्ट मार्क करोगे, ये हमारा ऑलरेडी सपोर्ट है, ये हमारा ऑलरेडी सपोर्ट है, अभी मार्केट सपोर्ट के पास है तो यहाँ से मार्केट रिवर्स करेगी। और यहाँ पे मैंने एक जोन बनाया है जो कि हमारा सिंपल सा फिबोनाची का गोल्डन जोन है और रिवर्सल जोन है, यहाँ से मार्केट रिवर्स करेगा। और ये हमारा क्या है, रेजिस्टेंस है, ये हमारा रेजिस्टेंस है। तो इसके बीच में अभी हम लोगों को कोई भी एक्स्ट्रा लाइन नहीं मार्क करना है, वो हम लोगों को क्या करेगा, डिस्टर्ब करेगा। हम लोगों को चार्ट सिंपल रखना है और 15 मिनट पे तभी support and resistance मार्क करेंगे जब हमारा आवरली और 15 मिनट के, अ, चार्ट पे डिफरेंस हो, डिस्टेंस ज़्यादा हो। बट यहाँ पे कोई डिस्टेंस नहीं है, जो आवरली है वही हमारा 15 मिनट है, जो डेली है वही हमारा 15 मिनट है। तो यहाँ पे आपको कोई एक्स्ट्रा लाइन मार्क करने की ज़रूरत नहीं है, आप प्रॉपर उसी लेवल को फॉलो करके ट्रेड में एंट्री कर सकते हो।
सर मैं यहाँ पे चार्ट के अंदर कुछ देख रहा हूँ, काइंडली अगर वो बता दें सर।
क्या कह रहे हैं
वन, वो जो डे का चार्ट, तो वन डे का जो चार्ट आप बना रहे हैं ना, इसके अंदर जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपने मार्क किए हैं, यहाँ पे मेरा आपसे ये सवाल जी सर, यहाँ पे मेरा आपसे ये सवाल है सर, आप जो सपोर्ट को हाईलाइट कर रहे हैं ना, अभी जो सपोर्ट करंटली आपने हाईलाइट किए हैं, रेजिस्टेंस हाईलाइट किए हैं, इसके नीचे ये जो रेड कैंडल देख रहे हैं सर, ये थोड़ा सा नीचे, नीचे थोड़ा सा और नीचे सर, ये जो बिल्कुल ये जो एक हैमर शेप कैंडल बना हुआ है यहाँ पे, थोड़ा सा नीचे इसके।
इस कैंडल के?
जी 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 जी, क्या तो ये भी तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस है सर।
तो ये हमारा सपोर्ट तब बनेगा जब मार्केट इसका ब्रेकडाउन करेगा। अभी मार्केट हमारा करंट प्राइस ये है, हम लोग इसी के पास्ट में देखेंगे कि कहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ गया और कहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आया। इतना दूर का हम लोग क्यों देखेंगे? अगर मैं इसको यहाँ पे आपके कहने पे मार्क भी कर दूँ, अगर मैं इसको मार्क भी कर दूँ कि ये हमारा सपोर्ट है, तो अभी ये हमारे किसी काम का नहीं है क्योंकि इसके बीच में काफ़ी डिस्टेंस है। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन भी करता है तो यहाँ तक, ये देखो इक्कीस हज़ार है, इक्कीस हज़ार इकतीस है और मार्केट अभी चल रहा है इक्कीस हज़ार पाँच सौ पे, तो पाँच सौ, छः सौ, साढ़े पाँच सौ पॉइंट का यहाँ पे क्या है, डिस्टेंस है, तो कोई फ़ायदा नहीं है। और निफ्टी के चार्ट में एक दिन में 500 पॉइंट नीचे जाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, ऐसा बहुत कम होता है, रेयरली होता है। तो इतना दूर का हम लोगों को व्यू नहीं बनाना है, ये हम लोग मार्क करके रख सकते हैं, लेकिन इसकी कोई इतनी नीड नहीं है। अभी मार्केट यहाँ है तो यहीं से मार्केट रिवर्स कर सकता है। अगर इसका मार्केट ब्रेकडाउन कर दे तब हम लोग बोल सकते हैं कि हाँ ये हमारा नेक्स्ट सपोर्ट होगा अगर इसका मार्केट ब्रेकडाउन करेगा तो। लेकिन अभी भी मार्केट क्या है, सपोर्ट के पास है, तो वही हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और वहाँ से मार्केट क्या करेगा, रिवर्स करेगा। ठीक है, क्लियर हुआ?
अच्छा सर, तो सपोर्ट के लिए पहले वन डे, वन डे पे जाना चाहिए, फिर उसके बाद, अ, तीस मिनट पे, फिर पंद्रह मिनट पे, या क्या करना चाहिए?
पहले डेली पे मार्क कीजिए, फिर आवरली पे मार्क करना है और उसके बाद 15 मिनट पे मार्क करना है। इसके अलावा कोई भी टाइम फ्रेम पे मार्क नहीं करना है।
चलो ठीक है सर, थैंक यू।
ठीक है, और कोई डाउट आप लोगों का? सर लॉन्ग टर्म के लिए मार्क करके दिखाओ ना। लॉन्ग टर्म के लिए मार्क करने का सिंपल सा तरीका है, आप कोई भी रैंडम स्टॉक खोल लो, और किसी का कोई डाउट है तो पूछ लीजिए।
हाँ सर, <clears throat> अभी आपने जो सप्लाई और डिमांड जोन जो बनाया है
हम्म।
निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी में, तो उसमें अगर हम कल एंट्री लेते हैं तो उसमें स्टॉप लॉस किस तरह से लगाना चाहिए?
देखिए एंट्री एंड एग्जिट जो करना है और उसमें जो आपको स्टॉप लॉस लगाना है ना, वो मार्केट के कंडीशन के हिसाब से फिर चेंज होगा। फॉर एन एग्जांपल, अगर ये हमारा निफ्टी का चार्ट है और यहीं पे मार्केट खुलता है, अगर मार्केट इसी जगह पे खुलेगा तो अगर मैं मान लो अभी मार्केट यहाँ पे क्लोज हो गया, यहाँ पे एक हैमर टाइप का कैंडल स्टिक बना 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, तो मैं एग्जैक्टली इसी जगह पे एंट्री करता इसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा के, और ये हमारा क्या होता, फर्स्ट टारगेट होता। अगर मार्केट इसके पास जाता है, इस जोन के पास, तो मैं यहाँ पे एंट्री करूँगा और ये जो हमारा इंपॉर्टेंट लेवल है 61% का, इसके ऊपर मैं अपना स्टॉप लॉस लगाऊंगा और नीचे का टारगेट सेट करूँगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, चार्ट के हिसाब से support and resistance को देखना है कि कहाँ से ऊपर जाएगा तो मेरा ट्रेड चेंज हो जाएगा और कहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आएगा तो हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट होगा। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपको मार्क करना है तो सबसे पहले क्या करो, चार्ट को मंथली टाइम फ्रेम पे चेक करो। मैं कोई पहले एक स्टॉक खोजता हूँ जिसमें हम लोग प्रॉपर तरीके से support and resistance को मार्क कर पाए। इसमें तो कोई support Resistance दिख ही नहीं रहा है।
सर बंधन बैंक देखिए। सर बंधन बैंक।
और सर हमेशा at the money, at the money price choose करना है ना?
sir Apollo hospital में कर सकते हैं।
ठीक है, अभी मान लो ये हमारा बंधन बैंक है, ये चार्ट को देखकर क्या लग रहा है, ये कौन से ट्रेंड में है? ये हमारा प्रॉपर डाउन ट्रेंड में है।
डाउन ट्रेंड है सर।
ठीक है, ओके, आप लोग म्यूट कर लो, अभी अपने आप को म्यूट कर लो, आवाज़ काफ़ी आ रहा है।
डाउन ट्रेंड है।
ठीक है, सब लोग म्यूट कर लो प्लीज़, क्योंकि बार बार मैं यहाँ से ये चेंज नहीं करना चाहता हूँ। अभी मानो कि इसमें हम लोगों को क्या करना है, support and resistance मार्क करना। तो सबसे पहले आपको क्या ध्यान देना, सबसे पहले आपको करंट प्राइस ध्यान देना, और करंट प्राइस के हिसाब से आपको देखना है कि पास्ट में कहाँ कौन ऐसा लेवल है जहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आया और कौन ऐसा लेवल है जहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ गया। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे सपोर्ट को मार्क करते हैं। तो ये हमारा करंट प्राइस है, हम लोग पास्ट में देख रहे हैं कि ये हमारा एक इंपॉर्टेंट लेवल है जहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ गया है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस लेवल को यहाँ पे मार्क करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, इस लेवल को यहाँ पे मार्क करेंगे। अभी ध्यान से आप इस चीज़ को देखना, मैंने इस लेवल को मार्क किया है लेकिन पास्ट के भी लिया है, क्योंकि एक बार यहाँ से मार्केट अगेन यहाँ से भी ऊपर की तरफ गया है और यहाँ से भी मार्केट ऊपर की तरफ गया, तो ये हमारे लिए क्या हो गया, अभी इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गया। लेकिन यहाँ पे मान लेते हैं कि अगर हम लोगों को प्रॉपर एक जोन भी मार्क करना, तो आप इसके लो को भी मार्क कर सकते हो या इसके लो को भी मार्क कर सकते हो। अभी मान लेते हैं यहाँ पे मार्केट, तो हम लोग क्या करते हैं, इसी को रहने देते हैं और इस लेवल को मार्क करते हैं। इस लेवल को मैंने क्यों मार्क किया उसके बारे में भी समझो आप लोग।
यहाँ पे क्या हुआ है कि ये जो हमारा रेड कैंडल है इसका भी वीक आया, इसका भी प्रॉपर वीक एंड बॉडी आ गया। अब ये हमारा जो जोन बना, ये हमारा जोन बना डिमांड जोन, यहाँ पे बायर आ जाएगा। जब कभी भी बंधन बैंक 182 से लेकर 195 के बीच में एंटर करेगा, यहाँ पे बायर एक्टिव हो जाएंगे, फिर अगेन ये ऊपर जाने की कोशिश करेगा। ओके, अभी हम लोगों ने क्या किया, डेली मंथली टाइम फ्रेम पे यहाँ पे सपोर्ट को मार्क कर लिया। अभी आपको क्या करना है, मंथली टाइम फ्रेम पे रेजिस्टेंस को भी मार्क करना है। अब रेजिस्टेंस को मार्क करने का क्या मतलब होता है कि हम लोग पास्ट में देखें कि कौन ऐसा लेवल है जहां से मार्केट नीचे की तरफ आया है। तो ये हमारा क्या है, एक इंपॉर्टेंट लेवल है जहां से मार्केट नीचे की तरफ फॉल किया है। और इसी कैंडल का जो हमारा हाई है वो हमारे लिए क्या हो सकता है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो सकता है। ठीक है, अब यहाँ पे हमारा क्या हुआ, मंथली टाइम फ्रेम पे एक सिंपल सा जोन बना है। अब ये हमारा हाई है, हम लोगों को क्या पता है कि ट्रेंड जो है हमारा क्या है, प्रॉपर निगेटिव ट्रेंड है। जो हमारा बंधन बैंक अभी चल रहा है वो क्या चल रहा है, प्रॉपर अभी निगेटिव ट्रेंड में चल रहा है। यहाँ से ये क्या हो रहा है, कंटिन्यूसली नीचे की तरफ आ रहा है। अभी जैसे मार्केट इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पे ब्रेकआउट करेगा और अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करेगा, हम लोग बोल सकते हैं कि ट्रेंड क्या हुआ, यहाँ से बदल गया, अब यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। मंथली टाइम फ्रेम पे जैसे आपने support and resistance को मार्क कर दिया, उसके बाद आप क्या करो, वीकली टाइम फ्रेम पे चार्ट को चेंज कर दो। अब इसके हिसाब से आप देखो support and resistance क्या है। बीच में आपको कुछ भी नहीं करना है, जैसे आप रेजिस्टेंस के पास जाओ सेल कर दो, उसके हिसाब से आप क्या करो, फिर रेजिस्टेंस के पास गया सेल कर दो। अभी अगर वापस से इस जोन के अंदर एंटर करता तो यहाँ से आप बाइंग करो, फिर यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। अब यहाँ पे इसको क्या कर रहे हो, वीकली टाइम फ्रेम पे देख रहे हो, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, हम लोग थोड़े से फिबोनाची को भी फॉलो करेंगे। अभी देखो अगर यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आया, it means कि यहाँ पे हमारा एक इंपॉर्टेंट लेवल था, जो कि हमारा इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, 88 का लेवल है, उसी के आसपास से मार्केट क्या हो गया, नीचे के साइड रिवर्स हुआ है। अभी देखना इस इंपल्स में अगर मैं लगाया हूँ फिबोनाची को, इस हाई से लेकर इस लो तक, ठीक है, और यहाँ से देखोगे तो मार्केट अगेन ऊपर की तरफ गया और एग्जैक्टली 88% के लेवल को टच किया और यहाँ से मार्केट क्या हो गया, नीचे के साइड आ गया। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है, फिबोनाची को भी फॉलो करना है। लेकिन बहुत सारे लोगों को अभी फिबोनाची के बारे में नहीं पता, लेकिन जब आप ये चीज़ सीखोगे तो आप लोगों को और समझ में आएगा क्लियरली कि चार्ट पे कैसे ट्रेड में एंट्री एंड एग्जिट करना है। अगर यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ गया, मतलब यहाँ पे कोई ना कोई फिबोनाची का एक इंपॉर्टेंट लेवल्स होगा ही होगा। अब वो कौन सा लेवल है, देखोगे यहाँ पे तो 50 से लेकर 60 के बीच के जोन के अंदर एंटर किया, जो कि हमारा गोल्डन जोन कहलाता है, और यहाँ से मार्केट रिवर्स हो गया। अब इसमें कुछ नहीं करना, हमारा support and resistance मार्क है। क्यों? क्योंकि ये हमारा क्या है, ये हमारा सपोर्ट है और ये हमारा रेजिस्टेंस है। अगर ये यहाँ पे आता है तो हम लोग बाइंग करेंगे, अभी इसके ऊपर जाता है तो हम लोग सेल करेंगे। अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट करता है, इसको वापस से रिटेस्ट, तो अगेन हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसको बाइंग करेंगे नेक्स्ट टारगेट के लिए। जो हमारा अब नेक्स्ट टारगेट होगा वो ये वाला लेवल होगा। अब जहाँ जहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आया वो हमारा रेजिस्टेंस है, उसको हम लोग क्या करेंगे, मार्क करते हुए चले जाएंगे। बस सिंपल सा है, पहले ये हम लोग मार्क करेंगे, फिर हम लोग ये मार्क करेंगे। देखो अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट करेगा तो फर्स्ट टारगेट ये वाला लेवल रखेंगे, सेकेंड टारगेट ये वाला लेवल रखेंगे। इस तरीके से हमारा क्या हो जाएगा, ये चेंज हो जाएगा ट्रेंड। अब जैसे मान लो कि अभी यहाँ पे चल रहा, इसका ब्रेकआउट करेगा मार्केट, इसका मार्केट क्या करा, ब्रेकआउट रीटेस्ट, ये फर्स्ट टारगेट हो सकता है तो यहाँ से फॉल कर जाए, लेकिन अगर इसको भी ब्रेकआउट कर दिया रीटेस्ट, ये इसका सेकेंड टारगेट। और इसी तरीके से आपको ट्रेड भी करना है, इसमें कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ नहीं है, बस इसमें क्या करना है, आपको प्रैक्टिस करना है, क्योंकि जो आप लाइन मार्क कर रहे हो वो प्रॉपर मार्क होना चाहिए। अगर वो आपका गलत मार्क हो गया तो आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा, फिर आप गलत ट्रेड में एंट्री भी करोगे। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, support Resistance लॉन्ग टर्म के लिए मार्क करना है और उसके हिसाब से फिर ट्रेड में एंट्री करना है, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म के लिए जिनका ये क्वेश्चन था, किनका ये क्वेश्चन था, और निखिल, निखिल जी, तो निखिल जी आपको समझ में आ गया होगा, अभी क्लियर हुआ? सर ये गोल्डन जोन क्या है? गोल्डन जोन क्या है वो हम लोग फिबोनाची में सीखेंगे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी देखो जो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ ना, फिबोनाची ट्रेडिंग और हार्मोनिक ट्रेडिंग, इसी पे सारा ट्रेड में एंट्री एंड एग्जिट होता है, वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। Support and Resistance को मिलाकर हम लोग गोल्डन जोन में एंट्री कैसे करते हैं, एग्जिट कैसे करते हैं, सब हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। बट स्लोली स्लोली, एक बार में आपको सारी चीज़ें क्लियरली समझ में नहीं आएगी।
सर
<coughs> सॉरी,
अगर मैं एक स्टॉक आपको बताऊं, कैंडीज का support और Resistance बता देंगे?
वो चीज़ें हम लोग बाद में डिस्कस करते हैं, अभी सिर्फ डाउट पूछिए, क्योंकि अब सारे आप, आपका स्टॉक है, हो सकता है फिर किसी और का भी कोई स्टॉक हो, तो फिर बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा वो, ठीक है।
सर जैसे लॉन्ग टर्म के लिए आता है कि
सर ये हमेशा at the money price choose करते
एक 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 करके पूछिए प्लीज़, सब लोग म्यूट कीजिए और एक एक करके बोलिए।
सर एक डाउट है कि आ, जो
जी सर सर लॉन्ग टर्म के लिए
हैं
एक सेकेंड रुकिए, मैं जिनका नाम ले रहा हूँ सिर्फ उन्हीं का, एक सेकेंड प्लीज़।
हमेशा एट
जी आप बोलिए क्या कह रहे हैं?
हाँ सर हाँ, ये डाउट है कि अ, जैसे।
मैं बोल रहा हूँ हमेशा at the money price choose करना है क्या?
आह, वेंकट जी आप अपने अपने आप को म्यूट कर लीजिए। हाँ अभी क्या बोल रहे हैं आप गजानन जी, बोलिए।
मैं बोल रहा था सर हमेशा at the money price choose करना है क्या? मतलब अपना ऑप्शन बाइंग के टाइम बेटर
अरे ऑप्शन बाइंग ऑप्शन सेलिंग, कौन सा प्राइस चूज़ करना है, स्ट्राइक प्राइस कौन सा लेना है, वो सब चीज़ें हम लोग ऑप्शन ट्रेडिंग में सीखेंगे। अभी Support and Resistance का टॉपिक है, तो Support and Resistance में बताइए कोई डाउट है या नहीं है?
हाँ सर, एक डाउट है मेरा।
सर अभी लॉन्ग टर्म के लिए जैसे मंथली और वीकली टाइम फ्रेम देखते हैं, उसी तरह स्विंग के लिए क्या देखना चाहिए प्रेफरेबल?
नहीं नहीं ये क्लियर
समझा नहीं, फिर से बोलिए।
अभी लॉन्ग टर्म के लिए जैसे हम मंथली टाइम फ्रेम पे फर्स्ट Support Resistance ड्रॉ करके फिर वीकली पे आके और फिर चेक करते हैं और कुछ होता है क्या, उसी तरह स्विंग के लिए कैसे कुछ है टाइम फ्रेम प्रेफर?
हाँ स्विंग ट्रेडिंग का भी लगभग सेम ही है, आपको वहाँ पे भी weekly and monthly time frame को ही फॉलो करना है, क्योंकि स्विंग ट्रेडिंग में भी आप अपने पोजीशन को होल्ड ही करने वाले हो, कम से कम एटलीस्ट एक महीने, डेढ़ महीने, दो महीने तक होल्ड करोगे, तो वहाँ पे भी आप क्या लॉन्ग टर्म होता है, मतलब एटलीस्ट वहाँ पे आप तीन साल, चार साल, पाँच साल, दो साल तक अपने पोजीशन को होल्ड करने वाले हो, तो वहाँ पे आपको प्रॉपर सारी चीज़ें देखना पड़ेगा। स्विंग में भी एटलीस्ट ऐसा नहीं है कि आप दो दिन में ही अपने पोजीशन को निकाल दोगे, स्विंग में भी आप वहाँ पे पोजीशन को होल्ड करने वाले हो। तो स्विंग में आप क्या करो, वीकली टाइम फ्रेम पे support and resistance मार्क कर लो, आवरली पे, डेली पे भी मार्क कर लो, और आपको एंट्री करना तो फोर आवर पे कर लो या फिर डेली पे एंट्री कर लो, ठीक है।
जी ठीक है सर।
हाँ
सर मेरा एक और डाउट था बैंक निफ्टी वाले चार्ट में।
बोलिए।
अ, आप थोड़ा वो चार्ट ओपन करके डेली टाइम फ्रेम रख सकते हैं क्या? वहाँ पे एक ट्रेंड, वो एक पॉसिबिलिटी है क्या, बस इतना जानना था।
<coughs> सॉरी,
अ, इसको थोड़ा डेली टाइम फ्रेम पे।
बोलिए।
हाँ सर, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो सकती है क्या? यहाँ से लगभग दिसंबर फाइव है शायद, वो एक हैमर कैंडल है।
दिसंबर
अ, और थोड़ा लेफ्ट में, हाँ उसके थ्री कैंडल साइड में, हाँ उस कैंडल से, उस कैंडल के लो से, वहाँ के लो से एग्जैक्टली, हाँ ये भी एक ट्रेंड पॉसिबल हो सकता है क्या?
मार्केट ओवरऑल देखेंगे तो पॉजिटिव है और ये ट्रेंड लाइन भी सही है, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन से देखो, यहाँ पे तो हमारा ट्रेंड लाइन सपोर्ट भी है और प्लस हॉरिजॉन्टल सपोर्ट भी है, तो हायर चांसेस है कि यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ चला जाए। लेकिन अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो ये जो हमारा अप ट्रेंड था ये हमारा अब डाउन ट्रेंड में बदल जाएगा और हॉरिजॉन्टल सपोर्ट को ही मार्केट ने ब्रेकडाउन कर दिया। तो यहाँ पे क्या होगा कि मार्केट इसका ब्रेकडाउन किया, अब इसको रिटेस्ट करके फॉल कर जाएगा अगेन, फिर हमारा ट्रेंड जो है पॉजिटिव से निगेटिव में बदल जाएगा और ये जो हमारा ट्रेंड लाइन आ रहा है ऊपर से, ये हमारा कंटिन्यूसली चलेगा और जैसे मार्केट ऊपर जाएगा फिर यहाँ से मार्केट फॉल करेगा। ठीक है, ये परफेक्ट है, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये सही है। क्लियर है?
जी सर, जी सर। सर आपने ब्रेकडाउन और कुछ ब्रेकडाउन, फॉल्स ब्रेकडाउन का नाम लिया था, अभी सेम चार्ट को।
ठीक है, हाँ बिल्कुल, वो हमारा वो हम लोग डिस्कस करेंगे।
जी जी।
अभी हम लोगों ने support resistance, supply and demand सीखा, फिर हम लोग basics of candlesticks, then false breakout and breakdown को भी क्लियर करेंगे। उसके कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स है, मैं आप लोगों को बताऊंगा। ठीक है, ठीक है।
सर आपने निफ्टी में आपने मार्क किया था वन डे के लिए,
हम्म,
उसके बाद वन आवर में कुछ आपने मार्क नहीं किया, तो ऐसा जरूरी है क्या बीच में हम्म,
हाँ, क्योंकि नहीं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने डेली पे मार्क किया तो आपको वहाँ पे फिर वन आवर पे भी मार्क करना है। वन आवर पे इसलिए मैंने यहाँ पे मार्क नहीं किया हूँ क्योंकि मार्केट ऑलरेडी अभी क्या है, सपोर्ट के पास ही है। तो जो हमारा डेली टाइम फ्रेम पे सपोर्ट था वही हमारा क्या है अभी यहाँ पे आवरली टाइम फ्रेम पे सपोर्ट है। तो मैं यहाँ पे कुछ भी एक्स्ट्रा मार्क नहीं करूँगा। लेकिन अगर यही मान लेते हैं कि मार्केट इसके पास होता और यहाँ पे मैंने एक ही लाइन, यहाँ पे भी कोई दूसरा सपोर्ट बनता तो मैं उसको मार्क करता, लेकिन यहाँ पे ऐसा कोई भी लेबल नहीं है। तो इसलिए क्या हुआ कि ये हमारा सिंपल सा एक ही सपोर्ट है और यहाँ से मार्केट रिवर्स करेगा। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन कर देता <coughs> सॉरी, अगर मार्केट इसका यहाँ से ब्रेकडाउन कर देता है तो फिर नीचे हमारा सपोर्ट बनेगा। तो ये हमारा एक एक्सट्रीम इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, लेकिन इसके बीच में भी हमारा सपोर्ट का लेवल आता है। अब वो मैं क्या करता हूँ, सिंपल फिबोनाची के हिसाब से मार्क करूँगा। अब जैसे मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इंपल्स लगाया, ये 1.618 का लेवल है, मैं इस लेवल को क्या करूँगा, मार्क करूँगा कि ये हमारे लिए क्या है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। और जहाँ पे 1.618 का लेवल आएगा, आप देखना पास्ट में भी क्या है ना कि ये एक चीज़ में क्या है, सपोर्ट का काम किया, यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ गया है और एग्जैक्टली 1.618 का जो लेवल आया ना फिबोनाची, वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट support and resistance होता है। तो इसका ब्रेकडाउन रिटेस्ट यहाँ पे मार्केट आएगा, फिर यहाँ से मार्केट रिवर्स करेगा ऊपर की साइड। तो इस तरीके से मैं क्या करूँगा, support and resistance को फिर नीचे मार्क करूँगा। ये हमारा नेक्स्ट सपोर्ट होगा इसके ब्रेकडाउन के बाद।
आपने जो आपने जो गोल्डन रेशियो मार्क किया है फिबोनाची से सर, उसके नीचे जो जितने बहुत सारे कैंडल है ना एक ही जगह पे है, तो वो ऐसा नहीं मान सकते कि वो भी रेजिस्टेंस का काम करेगा, जस्ट उसके नीचे जो है गोल्डन रेशियो के नीचे।
हम्म हाँ, ये
हाँ हाँ, क्योंकि इससे पहले भी वहीं पे देखिए रेजिस्टेंस का काम किया है वो।
नहीं, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। देखोगे तो आप यहाँ पे क्या है ना कि पास्ट में इसके नीचे भी मार्केट आया, फिर इसके ऊपर भी चला गया, तो मार्केट उसको उतना वैल्यू नहीं कर रहा। और यहाँ पे आप मार्क भी कर सकते हो, बट ये उतना इंपॉर्टेंट है, उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होगा। लेकिन जो हमारा गोल्डन जोन होता है, यहाँ पे अगर आप करोगे एंट्री ले लिए, ऊपर जाएगा, आपका स्टॉप लॉस हिट होगा। और जहाँ पे आपका स्टॉप लॉस हिट हुआ वहाँ पे बहुत सारे लोग एंट्री करेंगे और वहाँ से मार्केट फॉल करेगा। यहाँ पे यही तो लोग गलती करते हैं ना कि अब क्या करेंगे, वो इसको मार्क करके रखेंगे, ठीक है। अब वो अगर मार्केट यहाँ से ऊपर जाता है तो वो यहाँ पे एंट्री करेंगे, स्टॉप लॉस अपना इसके ऊपर यहाँ पे लगाएंगे। और जो मेन इंपॉर्टेंट जिनको सारी चीज़ों का समझ है वो क्या करते हैं, वो इस जगह पे एंट्री करते हैं जहाँ पे सब लोगों का स्टॉप लॉस हिट हो चुका है और एंट्री की है यहाँ से मार्केट फॉल। तो जिन लोगों ने यहाँ पे ट्रेड में एंट्री करा होगा उन लोगों ने बोला अरे यार मार्केट ने ऐसा हिट कर दिया, अब यहाँ से मार्केट फॉल करेगी। तो वही बोलते हैं ना कि जहाँ पे मैं स्टॉप लॉस लगाता हूँ वहाँ पे मार्केट हिट करता है और वहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आ जाता है। बट एक्चुअल में ऐसा नहीं होता, आप गलत जगह पे एंट्री कर रहे हो और गलत जगह पे आप अपना स्टॉप लॉस लगा रहे हो, इसलिए वैसा हो रहा है, ठीक है। तो आपको सिर्फ गोल्डन जोन को ही फॉलो करना है, बाकी एक्स्ट्रा चीज़ों को नहीं। बाकी support resistance गोल्डन जोन हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे जब आपको मैं फिबोनाची के बारे में बताऊंगा तब, ठीक है। और सारी चीज़ें क्लियर है सब लोगों को?
सर एक डाउट है मेरा, एक बार अ, आप इसको वन मिनट पर भी एक बार सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ कर देंगे एक बार?
सर अभी
वन मिनट पे support and resistance मार्क करना बहुत टफ है, क्योंकि वन मिनट के टाइम फ्रेम पे स्कैल्पिंग होगा, वहाँ पे आप सिर्फ ट्रेड में एंट्री एंड एग्जिट कर सकते हैं कैंडल्स को देखकर। वहाँ पे आप support and resistance को मार्क करना चाहोगे तो कैसे मार्क करोगे?
बस आपको देखना है कि कहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आया और कहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। तो अब यहाँ पे सिंपल सा लॉजिक है, यहाँ से मार्केट ऊपर गया तो आप इसको मार्क कर लो, ठीक है। यहाँ से मार्केट एक बार नीचे की तरफ आया, आप इसको मार्क कर लो। अब ये हमारा support Resistance मार्क, support पे आता है तो बाइंग कर लो, रेजिस्टेंस के पास जाता है पुट बाई कर लो, फिर अगेन support पे आता है तो कॉल बाई कर लो, फिर रेजिस्टेंस के पास जाता है पुट बाई कर लो। और ये चीज़ मैं आपको जितनी आसानी से बोल रहा हूँ, ये इतना आसान होता नहीं है लाइव मार्केट में डिसीजन लेना। तो मेरे लिए बताना बहुत ईजी है, बट इसको रियल में आप जब ट्रेड करोगे एंट्री एंड एग्जिट, वो बहुत ज़्यादा टफ होता है। तो वो आसान तभी होगा जब आप इसको प्रॉपर तरीके से फॉलो करोगे। तो एक मिनट पे अभी आपको ट्रेड में एंट्री एंड एग्जिट करना कोई ज़रूरी नहीं है। पहले आप थोड़ा एक्सपीरियंस लो, थोड़ा अच्छे से प्रैक्टिस कर लो सारी चीज़ें, उसके बाद एक मिनट पे काम करो, ठीक है। एक मिनट पे सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग होता है और कुछ नहीं होता।
Okay sir.
अभी पंद्रह मिनट पाँच मिनट थोड़े बड़े टाइम फ्रेम पे ट्रेड में एंट्री करो, क्योंकि इसकी एक्यूरेसी ज़्यादा होती है, तो यहाँ पे आपको हायर चांसेस है कि प्रॉफिट ज़्यादा होंगे, ठीक है। क्लियर क्लियर हुआ सब लोगों को?
Yes sir.
ओके, और कोई डाउट?
जी सर। जी सर, अगर अभी मार्केट ऑल टाइम हाई के ऊपर कभी ट्रेड कर रहा है तो उस वाले सिचुएशन में support Resistance कैसे ड्रॉ करें?
वहाँ पे फिबोनाची के लेवल्स को, वहाँ पे मार्केट फिबोनाची के लेवल्स को फॉलो करेगा और उसके हिसाब से हम लोग support Resistance को मार्क करेंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा सा बट पेशेंस के साथ वेट कर लो, ठीक है।
इवन अभी ऑल टाइम लो के नहीं। जी।
और कोई डाउट आप लोगों का support Resistance से रिलेटेड? क्लियर है सब लोगों का? यस और नो?
Yes sir, clear है।
Yes
Yes sir.
Yes sir.
sir. Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, ओके। तो आज के सेशन को हम लोग यहीं पे कंप्लीट करते हैं। अभी हम लोगों ने support Resistance तीन टॉपिक क्लियर कर लिया, past price versus future price, trend और उसके कितने टाइप्स होते हैं, support and Resistance अच्छे से क्लियर हो गया। नेक्स्ट हम लोग सीखेंगे सप्लाई एंड डिमांड भी मैं आपको बता दिया। कल हम लोग सीखने वाले हैं कैंडल स्टिक्स, कि कैंडल स्टिक्स का एग्जैक्टली क्या मतलब होता है, क्या हाई होता है, क्या लो होता है, क्या ओपनिंग क्लोजिंग बॉडी विक, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा और थोड़े से फॉल्स ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन के भी बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो okay guys, thank you so much for joining, good night.
Good night sir, good night.
Good night sir.